नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Revolution IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। आज हम यूपीएससी 2022 के जीएस थर्ड पेपर के Environment and Science Technology के खंड का विश्लेषण करने जा रहे हैं। और इस सेशन में हम देखेंगे कि ये जो 2022 का इस साल का पेपर है जीएस थर्ड का, इसमें ये खंडों में क्वेश्चन कहाँ से आए और इनकी प्रकृति क्या है और इन्हें कैसे डील किया जा सकता है। तो जब हम इन पर अब चर्चा करेंगे तो हम पहले इनका फॉर्मेटिंग बनाएंगे कि कैसे इनको फॉर्मेट किया जा सकता था और फिर उस पर हम डिस्कशन करेंगे। साथ ही हम थोड़ा ये भी देखेंगे कि अपने नोट से उसको कैसे किया जा सकता था। तो उस सब पे आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन से हम शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहला क्वेश्चन जो इस बार आया वो था देखो क्लाउड बस्ट पे, बादल फटना पे। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में बादल फटने की क्रियाविधि और घटना को समझाइए और हाल के दो उदाहरणों की चर्चा कीजिए। तो ये न्यूज में काफी टाइम से बना हुआ था। लास्ट ईयर मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे इसे डाला था, अब भी वहां है, जिसको डिटेल में देखना वो वहां जाके देख सकता है। यहाँ हम इसका ब्रीफली क्या करेंगे, एक डिस्कशन करेंगे। तो क्लाउड बस्ट लास्ट ईयर भी न्यूज में था, इस साल भी न्यूज में था। अभी असम में बाढ़ आई थी तब वहां भी क्लाउड बस्ट हुआ था। तो क्वेश्चन पूछ लिया, तो इसको Environment के सेक्शन में भी देखा जा सकता है और आप इसको डिजास्टर मैनेजमेंट के सेक्शन में भी देख सकते हो। तो बादल फटने के इस क्वेश्चन में हमें डालना क्या होगा सबसे पहले, तो देखो शुरू करते हैं। देखो इसमें सबसे पहला जो उसने क्या बोल कहा है हमें, सबसे पहले वो कह रहा है कि हमें बादल फटना आपको एक्सप्लेन करना होगा। इसकी फॉर्मेटिंग करते हैं सबसे पहले। सबसे पहले तो हमें क्या लिखना होगा इसमें कि बादल फटना है क्या। क्वेश्चन में पहले वो पूछ रहा है कि बादल फटना क्या है। दूसरे बात वो जो हमें उसमें एक्सप्लेन करनी होगी वो उसमें पूछ रहा है आपसे प्रक्रिया, प्रोसेस। इसे अब हम डिटेल में देखेंगे। अभी पहले एक बार फॉर्मेटिंग देखेंगे इसमें डालना क्या है। तो सबसे पहले बादल फटना है क्या, फिर डालेंगे उसका प्रोसेस, उसकी प्रक्रिया क्या है, मैकेनिज्म क्या है, और फिर वो उसका ऑकरेंस पूछ रहा है कि ये घटित कैसे हो रही है, कहाँ कहाँ घटित हो रही है। हम इसका थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन डालेंगे, इसका वितरण डाल देंगे कि किन किन क्षेत्रों में इसकी संभावना रहती है। और लास्ट फेज में हम डालेंगे कि इसका थोड़ा सा मैनेजमेंट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। और फिर लास्ट में इसके बाद दो घटनाओं के बारे में वो हमसे पूछ रहा है कि दो उदाहरण दीजिए इसके। लेकिन इतने में क्यों, इस प्रोसेस के पार्ट के रूप में आपको ग्लोबल वार्मिंग को भी डालना होगा कि मानवीय गतिविधियां किस प्रकार बादल फटना को प्रभावित कर रही हैं। ग्लोबल वार्मिंग, इसके साथ साथ आपको एरोसोल किस प्रकार से इसे प्रभावित कर रहा है वो भी डालना होगा, क्योंकि नेचुरल फैक्टर तो है ही है, लेकिन इसके साथ साथ जो एंथ्रोपोजेनिक रीजन है, मानव जनित कारण है, उसको भी इसके अंदर हमें लिखना होगा। तो अब देखते हैं कि कैसे इसको हम डील कर सकते थे। देखो सबसे पहले आएगा बादल फटना। तो बादल फटना किसे कहते हैं? अगर किसी क्षेत्र में बहुत कम समय में अत्यधिक वर्षा हो जाए तो उसे बादल फटना कहा जाता है। जो भारतीय मौसम विभाग है वो उसकी क्या परिभाषा देता है? वो कह रहा है कि अगर 20 से 30 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में एक घंटे में 100 एमएम वर्षा हो जाए तो उसे बादल फटना कहा जाएगा। इतने क्षेत्र में एक घंटे में अगर 100 एमएम वर्षा हो जाए तो उसे बादल फटना कहा जाएगा। बस इतना ही हम शॉर्ट में लिखेंगे कि बादल फटना है क्या। कम समय में अत्यधिक वर्षा होना और आईएमडी के हिसाब से इतना। लेकिन इसके बाद प्रोसेस में देखो हमें क्या डालना होगा। देखो प्रोसेस जो है उस प्रोसेस में हमें क्या डालना होगा। देखो इसमें का प्रोसेस में सबसे बड़ा पार्ट है कि इसमें गर्म प्लस आर्द्र वायु का उत्थान होता है। गर्म और आर्द्र वायु जब अपलिफ्ट होती है तो उससे एक विशेष प्रकार के बादलों का निर्माण होता है जिनका नाम है कपासी वर्षा मेघ। कपासी वर्षा मेघ। इस प्रकार के बादलों से ही क्या होती है, मूसलाधार वर्षा होती है और उन्हें हम क्या बोल देते हैं कई बार, बादल फटना। जब बहुत ज्यादा वर्षा हो जाती है तो उसे बादल फटना कह दिया जाता है। तो इस प्रकार के मेघों के निर्माण का हमें इसमें प्रोसेस बताना होगा। तो देखो इसको इस तरह से भी देख सकते हैं हम। देखो ये इस तरह के बादल होते हैं, क्यूमुलोनिम्बस वर्टिकल क्लाउड्स होते हैं, ऊर्ध्वाधर बादल होते हैं जिनका विस्तार 12 किलोमीटर तक भी होता है। 12 किलोमीटर की हाइट तक इनका विस्तार होता है। इतनी जब इनका ऊर्ध्वाधर विस्तार होता है तो इनमें जल की बूंदें बहुत बड़ी-बड़ी बन जाती हैं, बहुत ज्यादा जल की मात्रा है और बड़ी-बड़ी बूंदें होती हैं। और देखो इसका बेस बहुत छोटा है, तो इतने से क्षेत्र में जब इतने सारी ऊंचाई का जब जल नीचे आएगा तो उससे क्या होगी, बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो जाती है। इसी कंडीशन को बादल फटना कहा। देखो इस तरह के बादलों में सबसे नीचे देखो क्या होता है, लिक्विड वाटर होता है। इससे ऊपर वाले में मिक्स्ड होते हैं, आइस भी होती है और वाटर भी होता है, और इससे ऊपर वाले में अकेले आइस के क्रिस्टल्स होते हैं। तो ये इतना ऊंचा है, क्षोभ मंडल की ऊंचाई तक पाया जाता है, क्षोभ सीमा के पास तक। तो इस वाले बादलों से वर्षा होती है। तो हमें पहले तो इसे एक्सप्लेन करना होगा कि गर्म और आर्द्र वायु के उत्थान से कपासी वर्षा मेघों का निर्माण होता है जिनसे मूसलाधार वर्षा होती है और बादल फटने जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। लेकिन इसके बाद, लेकिन वो उसका पूरा प्रोसेस पूछ रहा है। तो जब पूरा प्रोसेस पूछ रहा है वही भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में, तो उस प्रोसेस को हम सिर्फ इतने से नहीं कंप्लीट कर पाएंगे, तो हमें इसका प्रोसेस भी बताना होगा। तो इसके बाद जो हम बताएंगे वो होगा कि गर्म और आर्द्र वायु का उत्थान चार तरीके से हो सकता है, चार प्रकार हैं उसके। देखो, या तो कन्वेक्शन से होगा, ये लिफ्टिंग अलोंग टोपोग्राफी, किसी उच्चावच के सहारे अगर क्या हो गर्म और आर्द्र वायु ऊपर उठ जाए, या किसी साइक्लोन में एयर्स का कन्वर्जेंस हो जाए, अभिसरण हो जाए तो वायु ऊपर उठ जाएगी, या किसी वाताग्र के सहारे क्या हो, शीत वाताग्र के सहारे गर्म वायु का ऊर्ध्वाधर उत्थान हो जाएगा तो किसका निर्माण होगा, क्यूमुलोनिम्बस टाइप के क्लाउड्स का निर्माण होगा। तो ये हमें पहले बताना होगा कि इसकी लिफ्टिंग किस प्रकार से होती है। फिर हमें इसके बाद बताना क्या होगा, इसके बाद हमें एक्सप्लेन करना होगा कि इसका प्रोसेस क्या है, मतलब इसका किन चरणों में इसका निर्माण होता है। तो देखो इसको इस तरह से देख सकते हैं। मान लो कि ये अर्थ सरफेस है, ये अर्थ सरफेस है, तो यहां से गर्म और आर्द्र वायु का उत्थान हुआ, गर्म प्लस आर्द्र वायु का, गर्म प्लस आर्द्र वायु जब ऊपर उठी तो इससे क्या होगा, फर्स्ट स्टेज में कपासी मेघों का निर्माण होता है, क्यूमुलस क्लाउड्स बनते हैं, कपासी मेघ। लेकिन क्या होगा, जब लगातार इस गर्म और आर्द्र वायु की आपूर्ति होती रहेगी तो इसमें ऊर्ध्वाधर विस्तार होता जाएगा, ये ऊपर की ओर बढ़ते जाएंगे क्योंकि नीचे से लगातार गर्म और आर्द्र वायु आ रही है। तो इससे क्या होगा, आपके इस तरह के वर्टिकल क्लाउड्स का निर्माण हो जाता है, जिन्हें बोलते हैं कपासी वर्षा मेघ। ये है कपासी वर्षा मेघ। तो ये फर्स्ट स्टेज में बनेंगे कपासी मेघ, सेकंड स्टेज में बनेंगे आपके कपासी वर्षा मेघ। जब इस तरह के मेघ बन जाते हैं तब इनसे जब ऊर्ध्वाधर विस्तार इतना होता है तो तीव्र वर्षा होने लगती है। सेकंड स्टेज में आपको क्या होगा, क्लाउड बस्ट की घटना होगी, और फिर आएगी इसकी थर्ड स्टेज, जिसमें क्या हो जाता है, इसमें से सारा जल जो होता है वो क्या करता है, नीचे आने लगता है। अब वर्षा क्या हो जाती है, कि इंटेंसिटी कम हो जाती है और ये इसका क्षय हो जाता है धीरे धीरे। तो इन तीन फेजेस में आपको क्या करना था, इस प्रोसेस को समझाना था कि गर्म और आर्द्र वायु के उत्थान से क्यूमुलो, पहले क्यूमुलस क्लाउड्स का निर्माण होता है, फिर कपासी वर्षा मेघ का निर्माण होता है जिनसे मूसलाधार वर्षा होती है, और ये ऊर्ध्वाधर बादल होने की वजह से बहुत कम स्थान पर अत्यधिक वर्षा कर देते हैं, जिससे बादल फटने जैसी घटना हो जाती है। और उसके पश्चात हम लिखेंगे कि धीरे धीरे वर्षा की मात्रा कम हो जाती है क्योंकि इन बादलों में जल की मात्रा कम हो जाती है, जिससे अब यह क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड समाप्त हो जाते हैं। तो ये आपको पूरे के पूरा फेज, तीन फेज में इसको लिखना था।
अब इसके बाद आपको क्या करना था, ये प्रोसेस बताने के बाद आपको बताना था कि वर्तमान में मानव जनित कारणों से भी क्या हो रहा है, बादल फटने की गतिविधियां जो हैं वो बढ़ गई हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है, उनकी इंटेंसिटी बढ़ गई है, तीव्रता और आवृत्ति दोनों बढ़ गई हैं। देखो उसका रीजन क्या है कि अगर ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो टेम्परेचर बढ़ता है, और टेम्परेचर बढ़ा तो क्या होगा, वायु की जल वाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ जाती है, जल वाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ जाती है। जब उसकी जल वाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ गई तो टेम्परेचर ओशन का ऑलरेडी ज्यादा है, तो इवेपोरेशन से जल वाष्प की मात्रा भी वायु में क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। और ऐसी वायु क्या होगी, जब धरातल पर पहुंचेगी और सामने कोई पर्वतीय अवरोध मिल गया या कन्वेक्शन से वो ऊपर उठ गई, तो इतनी सारी आर्द्रता जो पहले की तुलना में काफी ज्यादा है उसका संघनन होगा और इस तरह के बादलों का निर्माण हो जाएगा जिसमें जल की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। और जब जल की मात्रा बहुत ज्यादा होगी तो वर्षा की मात्रा भी बहुत ज्यादा होगी। तो ये ग्लोबल वार्मिंग का इस पर क्या पड़ रहा है, इंपैक्ट पड़ रहा है। और इसके बाद एरोसोल का भी इस पर हम इंपैक्ट लिख सकते हैं कि एरोसोल की मात्रा ज्यादा होने पर उसमें एरोसोल के कण बहुत ज्यादा हो जाते हैं, तो जल की बूंदें छोटी-छोटी होती हैं लेकिन बहुत ज्यादा बनती हैं, लेकिन जब उनका एकदम से जब उत्थान होता है तो वो सारी बूंदें मिलकर बड़ी बूंदों का निर्माण करती हैं और कपासी वर्षा मेघों से अत्यधिक वर्षा होने लगती है। तो आपको इसको ग्लोबल वार्मिंग से और एरोसोल दोनों से क्या करना था, कनेक्ट करना था। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को डील करना था। तो आपने ये लिखा, फिर वो क्या पूछ रहा है, फिर वो पूछता है कि भारतीय महाद्वीप में इसके कारण बताओ कि भारतीय महाद्वीप में क्या कारण हो सकते हैं इसके। तो भारतीय, क्योंकि सारा क्वेश्चन भारतीय उपमहाद्वीप के संदर्भ में पूछ रहा है, तो देखो जो हमने अभी पीछे डायग्राम देखा था इस वाले में, देखो इस डायग्राम में ये कन्वेक्शन की प्रक्रिया है, ये आपका पर्वतीय अवरोध के सहारे हवा का ऊपर उठना है, ये चक्रवात के सहारे क्या हो रहा है, हवा का अभिसरण हो रहा है, और ये वाताग्र है। तो ये भारत का ये तो शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों की विशेषता है, विशेष रूप से डोमिनेंटली वहीं क्या है। तो इन तीन प्रोसेस से भारत में वर्षा हो सकती है और क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बन सकते हैं। तो देखो मैदानी भाग में अगर आप आओगे, गंगा के मैदान में पूर्वी भाग में, तो वहां इस प्रोसेस से वर्षा होगी। कन्वेक्शन से क्या होगा, गर्म और आर्द्र वायु ऊपर उठेगी, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेंगे और वर्षा। पर्वतीय क्षेत्रों में पर्वतों के सहारे ऊपर उठ जाएगी तो हिमालय रीजन हो गया, और वेस्टर्न घाट के रीजन में इस प्रोसेस से होगी। और एक और चीज, इन क्षेत्रों में वेस्टर्न घाट में और हिमालय में इस प्रोसेस के साथ साथ ये प्रोसेस भी तो होगा, क्योंकि वो तेजी से इलाके गर्म होंगे तो कन्वेक्शन होगा, कन्वेक्शन के साथ साथ अपलिफ्टमेंट भी होगा। तो ये दोनों फैक्टर क्या काम करते हैं, पर्वतीय क्षेत्रों में काम करते हैं और वेस्टर्न घाट के क्षेत्र में काम करेंगे। अब ये वाला साइक्लोनिक सिस्टम, तो पूर्वी घाट का जो उड़ीसा का क्षेत्र है वहां पर ये साइक्लोन्स आते हैं, इनके सहारे क्या हो जाएगी, हवा का अभिसरण होगा और ऊपर उड़ जाएगी, जिससे वहां बादल फटने की घटनाएं देखने को मिलेंगी। तो हमें इन तीन के संदर्भ में क्या करना होगा, भारतीय उपमहाद्वीप पर बादल फटने की घटनाओं को समझाना था। इसके बाद हमें क्या देखना है, उसने कहा कि दो एग्जाम्पल लो, तो आप असम का इसी साल का ले सकते हो, उत्तराखंड का ले सकते हो, हिमाचल का ले सकते हो। तो असम में क्या हुआ है, तो आपको असम में भी आपको अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो उसमें कई सारे फैक्टर्स उन्होंने बताए हुए थे। देखो उसमें उन्होंने क्या बताया था असम में, एक रीजन तो उसका था इस बार ला नीना था, ला नीना के प्रभाव में भारत में वर्षा ज्यादा होती है तो आर्द्रता की मात्रा ज्यादा थी। सेकंड उन्होंने बताया था कि नेगेटिव इंडियन ओशन डायपोल है, नेगेटिव इंडियन ओशन डायपोल है। नेगेटिव इंडियन ओशन डायपोल में क्या होता है कि जो हमारा इंडोनेशिया के भाग है, जो हमारे बंगाल की खाड़ी की तरफ का भाग है, वहां का तापमान ज्यादा हो जाता है। उस क्षेत्र में नेगेटिव इंडियन ओशन डायपोल ने उसको प्रभावित किया। और तीसरा उन्होंने रीजन बताया था ग्लोबल वार्मिंग तो है ही है, जिसके वजह से क्लाउड बस्ट हुआ था। तो इन तीनों को इसमें एक घटना में आप एक्सप्लेन कर सकते थे। इसी तरह आप उत्तराखंड और हिमाचल में उन रीजन्स को लेकर आप क्या कर सकते, एक्सप्लेन कर सकते। इस तरह ये क्लाउड बस्ट का क्या हुआ, क्वेश्चन को आपको लिखना था। बस कुछ नहीं है, इसकी फॉर्मेटिंग में आपको सबसे पहले क्लाउड बस्ट बताना था, फिर उसका प्रोसेस, प्रोसेस में आपको बताना था कि किस तरह से गर्म वायु का उत्थान होता है और जिससे क्यूमुलो, पहले क्यूमुलस बनते हैं, फिर क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनते हैं और जिनसे क्या हो जाती है, मूसलाधार वर्षा हो जाती है। फिर उसमें दो लाइन आपको तीन ग्लोबल वार्मिंग से डाल देनी चाहिए थी और लास्ट में आप दो एग्जाम्पल देके उसको कंप्लीट कर सकते थे। तो ये कुछ ज्यादा टफ नहीं था, अगर आपने पढ़ा है तो हो जाता। लास्ट ईयर मैंने डाल दिया था इसको यूट्यूब पे, क्योंकि पिछले साल से मेरे ये क्या था दिमाग में था कि ये क्वेश्चन आ सकता है, इसीलिए मैंने उसको डाला था तब। तो अब, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, इसके बाद का क्वेश्चन है, देखो ये वाला, ये भी कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। देखो इसमें वो क्या कह रहा है, ग्लोबल वार्मिंग पूछ रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग की चर्चा कीजिए और वैश्विक जलवायु पर इसके प्रभावों का उल्लेख कीजिए। तो ये तो आपको, ये तो आप सबने पढ़ा ही होता है, ग्लोबल वार्मिंग की चर्चा कीजिए कि ग्लोबल वार्मिंग है क्या। सेकंड पार्ट में आपने पूछा वैश्विक जलवायु पर उसके प्रभावों का उल्लेख कीजिए। देखो यहां पर यह बात गौर करने वाली है कि उसने किस पर पूछा है, जलवायु पर पूछा है। सारे फैक्टर नहीं डाल देने हैं, सारे प्रभाव नहीं लिखने हैं, आपको उनमें से सेलेक्ट करके क्या करने हैं, क्लाइमेट पर जो इंपैक्ट हो रहा है उसको लिखना है। और फिर लिखना है क्योटो प्रोटोकॉल के आलोक में ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनने वाली ग्रीन हाउस गैसों के स्तर को कम करने के लिए नियंत्रण उपायों को समझाइए कि जो आपने क्योटो प्रोटोकॉल में जिन ग्रीन हाउस गैसेस का मेंशन किया गया है उनको आप कम करने के उपायों के बारे में बताओ। तो देखो अब इसमें हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को।
देखो, सबसे पहले इसमें क्या लिखना है? सबसे पहले तो हमें इसमें लिखना है कि ग्रीन हाउस गैस का ग्लोबल वार्मिंग में कैसे योगदान है। तो हम इसमें क्या लिखेंगे कि ग्रीन हाउस गैसेस के प्रभाव में क्या हो रहा है, जो पृथ्वी दीर्घ विकिरण के रूप में रेडिएशन कर रही है, जिससे वो ठंडी हो रही है, उसको ये ग्रीन हाउस गैसेस अवशोषित करती हैं और पृथ्वी की ओर री-रेडिएट कर देती हैं, पृथ्वी की ओर वापस उसे भेज देती हैं, जिससे पृथ्वी का क्या सरफेस और उसके पास का एटमॉस्फेयर गर्म हो रहा है और पृथ्वी के एवरेज टेम्परेचर में क्या हो गई है, वृद्धि होने देखने को मिल रही है। इसे ही क्या बोलेंगे, ग्लोबल वार्मिंग। तो आप ये डायग्राम इसमें बना सकते थे कि ये मान लो क्या अर्थ है और ये आपकी क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस हैं। तो ये यहाँ से जाने वाले पार्थिव विकिरण को क्या करती है, गैसेस अवशोषित करती हैं और अर्थ की ओर वापस भेज देती हैं। तो ये वाला डायग्राम इसमें आप बना सकते थे जो हमने क्लास में बनाया था। तो ये ग्रीन हाउस गैसेस किस तरह से प्रभावित कर रही हैं ग्लोबल वार्मिंग को, ये बताना था। ये इजी पार्ट था इसका। देखो सेकंड पार्ट में वो क्या पूछ रहा है, सेकंड पार्ट में आपको कई जगहों से इकट्ठा करके आपको सोच के लिखना था कि क्लाइमेट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखो सबसे जो पहला इंपैक्ट इसका जो पड़ रहा है ग्लोबल वार्मिंग का, कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण पृथ्वी के एवरेज टेम्परेचर में क्या हो गई है, वृद्धि हो गई है, और लगभग 1.1 डिग्री सेंटीग्रेड की उसकी एवरेज वृद्धि देखने को मिल रही है। लेकिन ओशन में क्या होगा, देखो ग्लोबल वार्मिंग से ओशन का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, महासागरों का तापमान बढ़ेगा, और जब महासागरों का तापमान बढ़ेगा तो वहां पर चक्रवातों की जो तीव्रता है और इंटेंस तीव्रता है और फ्रीक्वेंसी है, इंटेंसिटी एंड फ्रीक्वेंसी, चक्रवातों की तीव्रता एवं आवृत्ति, इन दोनों में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। सबसे पहला इसका प्रभाव क्या है, चक्रवातों की तीव्रता और आवृत्ति में वृद्धि देखने को मिलेगी। दूसरा, जब ओशनिक वाटर वार्म हो जाएगा तो उसका क्या होगा, और उत्तर की ओर विस्तार होगा। मतलब गर्म जल जो था, मान लो कि ये आपका एक ओशन है, पहले ये निम्न अक्षांशों का जल यहां तक का टेम्परेचर ज्यादा था, अब ये यहां तक का जल क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा और उत्तर की ओर गर्म जल का विस्थापन होगा, जिससे इनका चक्रवातों का विस्तार क्या होगा, और उत्तर की ओर होगा। तो चक्रवातों का प्रभाव सबसे पहले आपको इस पे बताना होगा कि ग्लोबल वार्मिंग का चक्रवातों पर क्या प्रभाव है। उसके बाद देखो, इसके बाद आपको क्या करना है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण आप न्यूज़पेपर जो पढ़ते हो उसी में से बहुत सारी चीजें आपको निकालनी होती हैं। जैसे आपने टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर बढ़ा तो अभी न्यूज में था इससे हीट डोम जैसी घटनाएं देखने को मिलेंगी, तो हीट डोम हो जाएगा। हीट डोम में क्या होता है, इसी से संबंधित फिनोमेना है कि हमारे यहां पर क्या हो जाएंगी, जो हीट वेव्स हैं स्थलीय हीट वेव क्या हो जाएंगी, बढ़ जाएंगी। अभी आपने यूरोप में देखा था बहुत ज्यादा गर्मी पड़ी, तो वो इसी से संबंधित है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से उच्च अक्षांशों और निम्न अक्षांशों के तापमान का अंतर कम हो जाएगा, जिसकी वजह से पोलर वोर्टेक्स जैसी घटनाएं देखने को मिलती हैं। शीतकाल में पोलर वोर्टेक्स जैसी घटनाएं देखने को मिलती हैं। यूएसए में बहुत ज्यादा लास्ट टू लास्ट ईयर बहुत ठंड पड़ी थी, बहुत ऐसे इलाके जहां पर ठंड अमूमन नहीं पड़ती वहां पर भी ठंड देखने को मिली थी, बर्फबारी बहुत नीचे तक हो रही थी, तो वो सब पोलर वोर्टेक्स का प्रभाव था, तो इसको इंक्लूड कर सकते थे। इसके बाद देखो, इसके बाद हम टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, ध्रुवीय क्षेत्रों की आइस पिघलेगी। तो अगर आर्कटिक क्षेत्र की आइस पिघलेगी तो वहां का क्या हो जाएगा, एल्बिडो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा सी आइस पिघलने से। तो वो क्या करेंगी और क्या करेंगी, तापमान का, सूर्य की किरणों का अवशोषण करेंगी, जिससे क्या होगा, तापमान और बढ़ेगा, ग्लोबल वार्मिंग को और बढ़ाएगा। ग्लोबल वार्मिंग ग्लोबल वार्मिंग को ही बढ़ाएगी, it means वायुमंडल के तापमान में और वृद्धि होगी। तो ये भी आपका क्लाइमेट पे इफेक्ट है। अगला, अभी हम पढ़ के हटे हैं, बादल फटने जैसी घटनाएं भी आपको क्या करेंगी, देखने को मिलती हैं। बादल फटना जैसी घटनाएं भी आपको क्या मिलेंगी, अधिक देखने को मिलेंगी, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने से जलवाष्प की मात्रा क्या हो गई है, बढ़ गई है। जब जलवाष्प की मात्रा बढ़ेगी तो उनका संघनन भी ज्यादा होगा, संघनन ज्यादा होगा तो क्यूमुलोनिम्बस जैसे क्लाउड बनेंगे और उनसे वर्षा मूसलाधार हो जाएगी और बादल फटने जैसी घटनाएं हो जाएंगी। तो आप इसमें यह भी मेंशन कर सकते थे। इसके अलावा आप एएमओसी को भी मेंशन कर सकते थे, अटलांटिक मेरिडियोनल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन धीरे धीरे स्लो हो जाएगा, क्योंकि ग्रीन हाउस जो आपकी सॉरी ग्रीनलैंड जो है उसकी जो आइस है वो पिघल रही है। इसके अलावा आर्कटिक ओशन की आइस पिघल रही है, जिससे स्वच्छ जल की आपूर्ति बढ़ रही है, जिससे ये Atlantic meridional overturning circulation slow हो रहा है। और इसके स्लो होने की वजह से क्या हो जाएगा, इसके स्लो होने की वजह से जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं, वहां का तापमान बहुत कम हो जाएगा और जो निम्न अक्षांशों के क्षेत्र है वहां का तापमान बहुत बढ़ जाएगा। इससे डिजर्टिफिकेशन की, सूखे की स्थिति और मरुस्थलीकरण की स्थिति निम्न अक्षांशों में देखने को मिलेगी। तो ये सारे के सारे इसके क्या हैं, क्लाइमेटिक इफेक्ट है। आप इसको परमाफ्रॉस्ट से जोड़ भी सकते हो कि परमाफ्रॉस्ट पिघलेगी, जिससे मेथेन और CO2 जैसी गैसें बाहर निकलेंगी जो वायुमंडल को पहले की तुलना में और गर्म करेंगी। आप इसको फॉरेस्ट फायर से जोड़ सकते हो कि फॉरेस्ट फायर की घटनाएं बढ़ जाएंगी, जिससे वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसेस का उत्सर्जन और बढ़ेगा और इससे क्या हो जाएगा, तापमान और बढ़ेगा।
तो ये सारे के तापमान भी तो क्लाइमेट का ही पार्ट है ना एक, तो वो सब हम लास्ट में इंपैक्ट किस पे जा रहा है, क्लाइमेट पे जा रहा है। तो ये सारे पहलू हमें किसमें डालने थे। तो अगर हम लिखें तो बहुत सारे पॉइंट हो गए हैं, जैसे हमने भी देखा था हीट डोम हो गया, साइक्लोन्स हो गया, पोलर वोर्टेक्स हो गया, क्लाउड बस्ट हो गया। इसके बाद हमने क्या पढ़ा, एएमओसी का पढ़ा, परमाफ्रोस्ट से इसको जोड़ा। इस तरह आप क्या कर सकते हो, सात आठ पॉइंट्स को इसको लिख सकते हो। हमने डिटेल में इसको क्लास में पढ़ा, हीट डोम डिटेल में पढ़ा है, पोलर वोर्टेक्स डिटेल में पढ़ा है, एएमओसी डिटेल में पढ़ा है। करना क्या है, सबको एक साथ जोड़ के यहां पर लिख डालना। ये देखो, इससे आगे देखो, इस क्वेश्चन के आगे की डिमांड क्या है। वो फिर पूछता है कि क्योटो प्रोटोकॉल के संदर्भ में जो गैसेस थी उनको कम करने के उपाय बताओ। तो आपको पहले इसमें थोड़ा क्योटो प्रोटोकॉल बताना होगा कि ये क्या हुआ है। तीसरे सम्मेलन के दौरान ये क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था, समझौता हुआ था, जिसमें विकसित देशों पर क्या डाला गया था, उन पर बाध्यकारी बनाया गया था कि वो सिक्स ग्रीन हाउस गैसेस को, कौन सी ग्रीन हाउसेज हैं वो gases, C H four, methane, C O two, nitrous oxide, H F C, P F C, hydrofluorocarbon, perfluorocarbon, S F six. इन छह गैसेस को कम करने की जिम्मेदारी विकसित देशों को दी गई थी, जिसका नाम था C B D R, C B D R, common but differentiated responsibility. कि सबकी साझा जिम्मेदारी तो है, लेकिन सबको इसकी जिम्मेदारी को अलग-अलग भी निभाना पड़ेगा। कि ग्लोबल वार्मिंग को कम करना हम सबका साझा उद्देश्य है, लेकिन जिम्मेदारी सबकी अलग-अलग होनी ही चाहिए। विकसित देशों की जिम्मेदारी ज्यादा है, विकासशील देशों की जिम्मेदारी कम है। इसी सिद्धांत पर इसे बाध्यकारी बनाया गया था विकसित देशों पर, और विकासशील देशों को बाहर रखा गया था। साथ में इसमें बात की गई थी कि आप टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर करेंगे, विकासशील देशों को नवीनीकरण ऊर्जा की स्थापना में आप उसकी सहायता करोगे, वित्त को उपलब्ध कराओगे। तो ये सारी बातें क्योटो में हुई थी जो आपको लिखनी थी। बस दो चार लाइन में इसको लिख के खत्म करना था। और साथ में आप बता सकते थे कि इसमें एमिशन ट्रेडिंग की, सीडीएम की और ज्वाइंट इंप्लीमेंटेशन की भी व्यवस्था की गई थी, जिसमें एक विकल्प दिया गया था उन्हें कि आप अगर अपने देश में कंप्लीट नहीं कर सकते अपने टारगेट्स को तो किसी अन्य देश में कर लो। तो सीडीएम में विकासशील देशों में था, यहाँ पर ज्वाइंट प्रोजेक्ट लगने थे जेआई में। तो ये सारा आपको थोड़ा सा बताना होगा किसमें, क्योटो प्रोटोकॉल में। इसके बाद आपको क्या करना होगा, देखो इसके बाद का जो आपको करना था वो लिखना था कि कम करने के क्या उपाय हैं। तो ये तो हम जनरली डील करते ही हैं कि सबसे पहले क्या करोगे आप, सबसे पहले आप वनीकरण करोगे, डिफॉरेस्टेशन को रोकोगे और वनीकरण। मेथड्स क्या है। इसके बाद देखो कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज, ये भी एक नई टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर कार्बन को कैप्चर किया जाता है और स्टोर किया जाता है। इसकी कई सारी विधियां जो हमने क्लास में देखी थी, तो इसको आप कर सकते हो। इसके बाद देखो सबसे बड़ा उत्सर्जन का जो क्षेत्र है वो कौन सा है, उनमें से एक है ट्रांसपोर्ट। ठीक है, ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में, कौन से क्षेत्र में, ट्रांस सॉरी ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र में क्या कर रहे हो आप, यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको क्लीन फ्यूल की यूज करने की क्या करनी है, कोशिश करनी है। जैसे आपने हाइड्रोजन फ्यूल यूज किया, बायोफ्यूल को मिक्स कर दें इसके अंदर, इस तरह की योजनाएं इसमें लाई जा सकती हैं। जैसे भारत ने उत्सर्जन मानकों को अपनाना, भारत स्टेज मानक जो भारत ने अपनाए हैं, बी एस सिक्स मानक, तो वो सारा किसमें आएगा, ट्रांसपोर्ट क्षेत्र में आएगा। फिर आपको एनर्जी सेक्टर में भी क्या करना है, सबसे महत्वपूर्ण जो भारत फोकस कर रहा है वो कौन सा है, ऊर्जा के क्षेत्र में। ऊर्जा में आप क्या कर रहे हो, नवीकरणीय ऊर्जा, नवीकरणीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाना चाहिए, इस पर बल देना चाहिए। सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इन सब पर बात की जानी चाहिए, इसको बढ़ावा देना चाहिए। इसके अलावा एक और सेक्टर है जहां पर आपको काम करने की जरूरत है, जहां पर हम कम कर सकते हैं, वो कौन सा, एग्रीकल्चर। देखो एग्रीकल्चर का जो सेक्शन है, यहां पर हम जो फर्टिलाइजर यूज करते हैं उनसे बड़ी विशाल मात्रा में नाइट्रोजन का उत्सर्जन हो रहा है। कृषि एवं इसके सहयोगी क्षेत्र पशुपालन में मेथेन का बहुत बड़ा उत्सर्जन हो रहा है। तो यहां पर कैसे यूज कर सकते हैं, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को अपनाकर, बायो फर्टिलाइजर्स को अपनाकर, बायो फर्टिलाइजर्स को अपनाकर, ये सारा काम भी क्या हो सकता है, इसमें किया जा सकता है। पशुपालन के क्षेत्र में देखो क्या हो सकता है कि जो उनके उत्सर्जित पदार्थ हैं उनको, उनका क्या किया जाए, बेहतर प्रबंधन किया जाए। एक और जो इसमें काम किया जा सकता है वो क्या है कि हम अपनी आदतों को बदलें, अपने फूड हैबिट्स को चेंज करें, हम शाकाहार की तरफ बढ़ें। किसकी तरफ? शाकाहार की तरफ बढ़ें, क्योंकि इसका फुटप्रिंट जो है वो कम होता है। किसका? शाकाहार का। शाकाहार, हम अपने वे ऑफ लाइफ को चेंज करें, वेस्ट को कम करें, वो उसको भी इंक्लूड कर सकते थे कि हम क्या करें, वेस्ट को भी कम करें। तो कुल मिला के इन्हीं सभी को लास्ट में आपको पांच सात पॉइंट में लिख देना था। देखो पहला कौन सा, हमें नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग किया जाना चाहिए। दूसरा क्या करना चाहिए, ट्रांसपोर्ट सेक्टर में हमें क्या करना है, क्लीन फ्यूल को बढ़ावा देना है, उत्सर्जन के मानकों को लेके आना, नए उच्च स्तर के मानक लाए। इसके बाद वनीकरण कर सकते हो, फिर एग्रीकल्चर के क्षेत्र में आप कम कर सकते हो, ठीक है। ये सारे फैक्टर आपको इसके अंदर इंक्लूड करने थे, तो इससे ये सारा आपका ये वाला क्वेश्चन हल हो जाता। देखो कोई ज्यादा टफ नहीं है। देखो इसको मैं दिखाता हूं आपको, देखो ये सब हमने क्लास में देखा था। देखो ये देखो ये इम्पैक्ट है, देखो यहाँ पर ये सारे के सारे इम्पैक्ट लिखे हुए हैं कि एल्बिडो कम हो जाएगा, तापमान में वृद्धि हो जाएगी, परमाफ्रॉस्ट पिघलेगा, ठीक है। इसके बाद ये यहाँ भी लिखा था मानसून में परिवर्तन हो जाएगा, बादल फटने जैसी घटनाएं हो जाएंगी, ठीक है, हीट वेव आ जाएंगी, ठीक है, शहरी बाढ़ जैसी घटनाओं में मरुस्थलीकरण हो जाएगा, सूखे की स्थिति पैदा हो जाएगी। इस तरह की चीजें हमने सारे की सारी, फॉरेस्ट फायर हो गया, अभी इसमें मैंने वो नहीं डाला है कि जलमंडल पर प्रभाव क्या होगा, बहुत सारी चीजें हैं। बस आपको मैं हिंट देने के लिए बता रहा हूं कि हमने देखो इस चीजों को क्या करना है, इनमें से कुछ चीजों को निकालना है और एक जगह पर उसको क्लब करके लिखना है। तो इतने आप में कैपेसिटी होनी चाहिए कि आपने जो अपने पढ़ा है नोट्स में उसको आप इकट्ठा करके एक जगह ला सको। तो ये था देखो। इसके बाद देखो ये आपने क्योटो का पूरा पढ़ा था, देखो कार्बन ट्रेडिंग वगैरह, और ये उपाय करने, कम करने के उपाय भी हमने पूरे के पूरे देखे थे कि zero effect and zero defect policy को लाना। तो इंडस्ट्री के क्षेत्र में भी हम कम का क्या कर सकते हैं, ग्रीन हाउस गैसेस को कम कर सकते हैं। तो ये सारा काम किसमें हो सकता था, इस वाले क्वेश्चन में किया जा सकता था। अब देखो इससे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ रहा है, देखो देखो इसके निर्माण, प्रभाव एवं शमन के महत्व को देते हुए फोटोकेमिकल स्मोक की विस्तार पूर्वक चर्चा कीजिए और 1999 के गोथनबर्ग प्रोटोकॉल को समझाइए। देखो ये तो बहुत ही क्या है, नॉर्मल क्वेश्चन है, ये हमने क्लास में भी डिस्कस किया हुआ है ये वाला, कि फोटोकेमिकल स्मोक क्या है, प्रभाव क्या है, उसके शमन क्या है, ठीक है, और इस स्मोक की विस्तार पूर्वक चर्चा कीजिए। ये थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स था कि गोथनबर्ग को समझाइए, लेकिन देखते हैं इसको भी कैसे सॉल्व कर सकते हैं हम। कुछ तो लिख के आए कि पूरा खाली ना छोड़ें, इसको लिखा जा सकता है, देखते हैं कैसे। देखो देखो इसको मैं यहीं से आपको एक्सप्लेन करता हूं। देखो फोटोकेमिकल स्मोक है क्या, देखो हम क्या करते हैं, वायुमंडल में बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जो आपस में रिएक्शन करते हैं। हमारे जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो आपस में क्या कर लेते हैं, रिएक्शन कर लेते हैं। जैसे मैथेन हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड हो गया। देखो वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है, आपने सुना होगा बेंजीन, इस तरह के साइक्लिक कंपाउंड है जो कमरे के तापमान पर ही क्या कर जाते हैं, वाष्पशील हो जाते हैं, वाष्पीकृत हो जाते हैं। ऐसे पदार्थों को बोला जाता है वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड। ऐसे पदार्थ जब नाइट्रोजन के ऑक्साइड से रिएक्शन करते हैं, कब, प्रकाश की उपस्थिति में और ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ये क्या है, सनलाइट, और प्रकाश की उपस्थिति में रिएक्शन करते हैं तो पैन बनता है, पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट। पैन का निर्माण होता है और ओजोन का निर्माण होता है, ग्राउंड लेवल ओजोन। ये देखो ये सारे के सारे जो पॉल्यूटेंट हैं कहाँ से निकले हैं? वाहनों से निकले हैं, इंडस्ट्रीज से निकले हैं, आपका आपका निर्वनीकरण के दौरान जो आग लग जाती है, जंगलों में आग लगती है, उससे निकलता है। हम जो खेतों में जो पराली को जलाते हैं उससे ये सब कंपाउंड निकलते हैं। तो ये सब हमारा एंथ्रोपोजेनिक सोर्सेस से ये सब निकलता है। और जब ये पृथ्वी के सतह के समीप क्षोभ मंडल में आपस में रिएक्शन करते हैं तो पैन और ओजोन का निर्माण करता है। तो ये जो ओजोन है ये समताप मंडल की ओजोन ना होकर क्षोभ मंडल की ओजोन है। तो इस ओजोन का जब निर्माण क्षोभ मंडल में होता है तो ये बहुत ही क्या होती है, हमारे लिए नुकसानदायक होती है। तो इससे क्या हो जाता है, इससे सांस संबंधी रोग हो जाते हैं, आंखों में जलन पैदा होती है, इसके अलावा हार्ट डिजीज भी इससे हो सकती हैं, फेफड़ों संबंधी रोग हो जाते हैं। इसके अलावा इससे पादपों की उत्पादकता कम हो जाती है, उन वो उनकी CO2 को अवशोषित करने की क्षमता कम हो जाती है, उनके टिश्यूज जो होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। ये सारे के सारे इसके क्या थे, दुष्प्रभाव। तो हमें इसमें लिखना क्या है सबसे पहले कि फोटोकेमिकल स्मोक क्या है, बनता कैसे है, बनने का प्रोसेस ये रहा, और ये फोटोकेमिकल स्मोक ये वाला है फोटोकेमिकल स्मोक, और ये एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। क्या है, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। देखो ये सीधे सोर्स से निकलते हैं, किसी भी वाहन से निकलेंगे या आग लगने की घटनाओं से ये पदार्थ निकलते हैं, इन्हें प्राथमिक प्रदूषक कहते हैं। जब ये आपस में रिएक्शन करते हैं तो पैन और ओजोन का निर्माण करते हैं, तो इन्हें बोला जाता है सेकेंडरी पॉल्यूटेंट। तो ये एक प्रकार का सेकेंडरी पॉल्यूटेंट है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपको लिखना था। तो इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन उसी में क्या लिखा था कि इसको रोकने के क्या उपाय हैं। पहला था ये है क्या, फिर इसके क्या, कैसे ये बनता है, फिर हमने लिखा कि इसके क्या दुष्प्रभाव हैं, और लास्ट में हमें क्या लिखना था कि इसको कैसे रोका जा सकता है। तो सिंपल ही प्रोसेस है जो हमने ग्रीन हाउस गैसेस वगैरह में देखा था। क्या था, रिन्यूएबल एनर्जी, नवीकरणीय ऊर्जा। इसके अलावा क्या कर सकते हैं हम, जो पराली जलाने जैसी गतिविधियां उनको क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, वाहनों में उत्सर्जन मानक को बढ़ा सकते हैं, जैसे B S ten, B S six मानक हो गए। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, कार पूलिंग या पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा दे सकते हैं। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, जैसे स्मोक टावर जैसी चीजें लगा सकते हैं, लोगों में अवेयरनेस पैदा कर सकते हैं कि वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें। तो ये सारे के सारे हमें इसमें लिखने चाहिए थे। जैसे रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, अभी मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा मैंने आपको क्या बताया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का आप यूज करें। इसके बाद पराली जलाने जैसी जो गतिविधियां हो रही हैं उनको क्या किया जाए, कम किया जाए। ठीक है, वाहनों में क्या किया जाए, ग्रीन फ्यूल का यूज करने की कोशिश करें। ठीक है, इसके अलावा इनमें उत्सर्जन मानकों को अपनाया जाए, स्मोक टावर जैसी चीजों को किया जाए। ये सारे उपाय हम किसमें लिख सकते थे, इसमें लिख सकते थे। कुल मिला के लिखना क्या है कि जो पोल्यूशन को कम करने के तरीके हैं वो सारे इसमें आ सकते थे। ठीक है, तो ये सारा का सारा हमें मसला इसमें लिखना था। और इसके बाद उसने क्या पूछा हमसे गोथनबर्ग, सही है। देखो ये क्या है, देखो ये आउट ऑफ द थोड़ा सा बॉक्स था, लेकिन देखो ये इससे रिलेटेड है, ग्राउंड लेवल ओजोन से। तो आपको लिखना क्या चाहिए था कि ग्राउंड लेवल ओजोन को कम करने के संबंध में एक एग्रीमेंट है, इतना आप लिख सकते थे। और उसके बाद आप क्या लिख सकते थे कि जो जो उसमें पॉल्यूटेंट थे उनको कम कर सकता है, जैसे वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड को क्या करता है, कम करने का प्रयास करता है। इतना हम इससे सोच के लिख सकते थे। लेकिन ये है क्या, देखो ये 1999 में हुआ था और तीन चीजों से संबंधित है। एक है ओशन एसिडिफिकेशन, सागरीय अम्लीकरण, दूसरा है यूट्रोफिकेशन, यूट्रोफिकेशन, और तीसरा जो है ये संबंधित है किससे, ग्राउंड लेवल ओजोन। इन तीनों को ये क्या करता है, कम करने का प्रयास करता है। और इनसे संबंधित जो पॉल्यूटेंट है उनको क्या करेगा, कम करेगा। तो इनसे संबंधित पॉल्यूटेंट कौन कौन से हैं, सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, इसके अलावा आपका क्या हो गया, वी ओ सी हो गया, पार्टिकुलेट मैटर हो गया। इस तरह के उत्सर्जकों को ये क्या करता है, कम करने का प्रयास करता है। तो इन सबको कम करने के लिए गोथनबर्ग एक क्या हुआ था, समझौता हुआ है। तो ये वाला जो आपको करना था, देखो ये थोड़ा सा आउट, लेकिन ये बहुत टेल है और इसमें आप अगर इतना भी लिख आओगे तो कुछ तो लिख के आओगे, कुछ तो नंबर मिलेगा। तो खाली ना छोड़े, सोच के थोड़ा सा लिखेंगे तो ये हो जाएगा। तो देखो इसको हमने कैसे डील किया था, देखो ये देखिए, ये हमने सारा का सारा क्लास में किया हुआ। देखो ये आपका फोटोकेमिकल स्मोक कैसे बनता है, इसके क्या दुष्प्रभाव है। देखो प्रकाश संश्लेषण की दर कम होती है, पादपों में सी टू सी ओ टू अवशोषण की क्षमता कम हो जाती है, फसलों की उत्पादकता हो जाती है, पौधों के ऊतकों को नुकसान पहुंचाता है, बच्चों और बूढ़ों में सांस लेने में दिक्कत, आंखों में जलन, ये respiratory disease, heart disease, lung disease, ये सारे के सारे इसके दुष्प्रभाव थे। और ये बनने का प्रोसेस ये पूरा का पूरा हमने इसमें कवर किया था। तो यहीं से ये क्वेश्चन था, थोड़ा सा आपको क्या करना था, बस याद रिकॉल करना था। और उपाय जो हमने क्या किए हैं, क्लाइमेट चेंज को कम करने के जो उपाय हैं, ग्रीन ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के उपाय हैं, उन्हीं को क्या करना था, कुछ को यहाँ पर लिख देना था, ज़्यादा इसमें कुछ बड़ा खेल नहीं था। देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, देखो कौन सा है, ये देखो ये भी बहुत है, देखो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है कि 25 दिसंबर 2021 को छोड़ा गया जेम्स वेब अंतरिक्ष टेलीस्कोप तभी से समाचारों में बना हुआ है। उसमें ऐसी कौन-कौन सी अन्य विशेषताएं हैं जो इससे पहले के अंतरिक्ष टेलीस्कोपों से श्रेष्ठ बनाती हैं? इस मिशन के मुख्य ध्येय क्या हैं और मानव जाति के लिए क्या संभावित लाभ हो सकते हैं। इसको तो देखो, मैं इसको थोड़ा सा आपको ब्रीफ में बताता हूँ। देखो, जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है, ये इंफ्रारेड में काम करता है। इंफ्रारेड विकिरणों को क्या करता है? पढ़ने का काम करता है। आप इसको लेमन लैंग्वेज में यही समझें कि जो इंफ्रारेड रेज आ रही है इसकी ओर, उनको क्या करता है? ये पढ़ने का काम करता है, रीड करने का काम करता है एक तरह से। तो ये जो कौन से स्पेक्ट्रम में काम करती है जेम्स वेब? इंफ्रारेड में। देखिए, दिक्कत ये क्या होती है कि हमारे ब्रह्मांड में ना, ब्रह्मांड में ब्रह्मांड का प्रसार हो रहा है, वो फैल रहा है। हब्बल का लॉ के अनुसार वो क्या हो रहे हैं, सभी पिंड एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, गैलेक्सीज दूर जा रही हैं। जब कोई पिंड दूर जा रहे होता है तो वो रेड शिफ्ट होता है, रेड शिफ्टिंग होती है, मतलब उसकी वेवलेंथ जो होती है वो बढ़ती चली जाती है, वो रेड की ओर शिफ्ट करती है। जब उसमें रेड शिफ्टिंग होती है तो अगर वो विजिबल है तो वो धीरे धीरे इंफ्रारेड में बदल जाती है। तो जब वो इंफ्रारेड में बदल जाती है, विजिबल हमारी आंखों को देख सकते हैं, लेकिन इंफ्रारेड को हमारी आंखें नहीं देख पाती हैं। मान लो वहां पर अधिक आवृत्ति की तरंगे वहां से क्या हुई, आपको जो प्रकाश आता है, रेडिएशन जो आता है, प्रकाश ना कह के मैं क्या बोलूं, रेडिएशन बोलूं, तो जो रेडिएशन आता है उसमें जो उच्च आवृत्ति की जो तरंगे होंगी वो धीरे धीरे जब दूर तक जाएंगी तो वो क्या हो जाएंगी, रेड शिफ्टिंग होते होते इंफ्रारेड में बदल जाती हैं। तो जब वो इंफ्रारेड में बदलेंगी तो वो हमारी आंखों को विजिबल नहीं होगा, तो हमारी आंखों को विजिबल नहीं होता इंफ्रारेड। दूसरा, जो इससे पहले जो हमने टेलीस्कोप छोड़ा था वो हब्बल था, जो मुख्यतः विजिबल रेंज में करता है। अगर दृश्य प्रकाश आ रहा है तो वो उसको क्या करता है, उसको रीड कर पाता है। तो ये वो जो रेड शिफ्ट की वजह से जो किरणों को नहीं पढ़ पा रही थी हब्बल, उसको पढ़ने का काम कौन कर रहा है, जेम्स वेब। यही डिफरेंस मेनली इनमें था। और ये जो जेम्स वेब था ये सन की परिक्रमा करता है, और जबकि ये कौन सा आपका हब्बल जो टेलीस्कोप था वो अर्थ की परिक्रमा करता है। और ये काफी उन्नत है जेम्स वेब में, बहुत सारे इसमें इंस्ट्रूमेंट ऐसे लगे हैं कि ये हब्बल से काफी क्या उन्नत है। तो जे, जेम्स वेब और हब्बल दोनों में हमें एक तरह से डिफरेंस लिखना था पहले, और उसके बाद हमें इसके क्या लिखने थे कि इसकी क्या महत्वता है और मानव जाति के लिए इसका क्या रोल है। तो इसको देखो यहीं से देख लेते हैं इसको हम आगे। देखो ये मैंने क्लास में डिस्कस किया, पूरा का पूरा हमने क्लास में इसका नोट्स बनाया था। देखो ये रहा James Webb and Hubble telescope में क्या डिफरेंस है। देखो जेम्स वेब क्या है, नासा, ईएसए और सीएसए के बीच एक इंटरनेशनल मिशन है। Canadian space agency, European space agency और नासा के बीच का क्या है, एक अंतरराष्ट्रीय मिशन है। यह मुख्य रूप से इंफ्रारेड रेंज में निरीक्षण करता है, ये ऑब्जर्वेशन जो कर रहा है वो इंफ्रारेड में करता है। और फ्रेंच गुयाना से एरियन फाइव रॉकेट से इसे छोड़ा गया था। और देखो इसे पृथ्वी से 1.6 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर स्थापित किया गया था, जिसे L2 point कहा जाता है। यह पृथ्वी के साथ, मतलब पृथ्वी और ये दोनों सन की परिक्रमा करते हैं। फिर देखो इसके ध्येय भी सारे, फिर इसको हब्बल से कैसे अलग किया। हब्बल जो है वो अल्ट्रावायलेट और विजिबल स्पेक्ट्रम में मेनली क्या करती है, वर्क करती है।
हालांकि इंफ्रारेड रेंज की किरणों को भी बहुत कम मात्रा में अब्जॉर्ब थोड़ा बहुत लेती है, लेकिन ज्यादातर किसको लेती है, विजिबल में और अल्ट्रावायलेट में काम करती है, ठीक है। इसका मिरर भी जेम्स वेब की तुलना में क्या था, कम था, और ये 570 किलोमीटर की कक्षा में पृथ्वी की परिक्रमा करता है। तो ये दोनों में मेनली डिफरेंस हमें थोड़ा सा लिखना चाहिए था। और उसके बाद देखो इसके क्या उद्देश्य हैं। देखो बिग बैंग के बाद बनने वाले आकाश गंगाओं की खोज करेगा। मतलब बिग बैंग क्या था, ब्रह्मांड की उत्पत्ति माना जाता है कि एक केंद्र पॉइंट से हुई थी जहां पर समस्त मास, समस्त द्रव्यमान, समस्त एनर्जी, समस्त फोर्स एक ही जगह पर थे, जिसे सिंगुलरिटी कहा गया था। और इस सिंगुलरिटी में जब क्या हुआ, विस्फोट हुआ, तो पूरा ब्रह्मांड का उसी से निर्माण हुआ, धीरे धीरे फैलने से ठंडे होने के क्रम में। तो वो कह रहा है कि जब उससे जब निर्माण हुआ तो प्रथम गैलेक्सीज कैसे बनी, कैसे उन गैलेक्सीज का विकास हुआ, कैसे तारों का निर्माण हुआ, कैसे तारों का फिर उनका विनाश भी होता, तारा ब्लास्ट में ब्लास्ट भी करते हैं कई, सुपरनोवा जिसे कहते हैं। तो ये सारे प्रोसेस का अध्ययन करने का काम किसका है, इस जेम्स वेब का। ये सबको अध्ययन करेगी। फिर ये देखेगी कि लाइफ कैसे प्रारंभ हुई, कि लाइफ किसी जगह पर उद्भव कैसे हुआ, कैसे लाइफ का विकास हुआ, किन किन ग्रहों पर जल पाया जा रहा है, कौन कौन से ऐसे ग्रह हैं जो हैबिटेबल हैं जहां पर जीवन संभव हो सकता है, उनके वायुमंडल में भौतिक एवं उनके रासायनिक गुणों का क्या करेगी, एटमॉस्फेयर का अध्ययन करेगा, एक्सोप्लेनेट्स के बारे में अध्ययन करेगा, कौन कौन से प्लेनेट्स हैं और कितने वो हैं, उन सब के बारे में अध्ययन किसमें किया जाएगा, जेम्स वेब करेगा। यही इसका देखो लिखा है। अब तक देखो आकाश गंगाएं अपने निर्माण से अब तक कैसे विकसित हुई, प्रथम चरण से लेकर ग्रह प्रणालियों के निर्माण तथा स्टार्स का क्या करेगा, निरीक्षण करेगा, ग्रह प्रणालियों के भौतिक एवं रासायनिक गुणों को मापने तथा ऐसी प्रणालियों के जीवन की संभावनाओं की जांच करेगा। और शॉर्ट में यही था कि आकाश गंगाओं, एक्सोप्लेनेट, तारों के जन्म का अध्ययन में मदद करेगा, बेबी गैलेक्सीज को देखने में सक्षम होगा। तो ये सारी ये विशेषताएं किसकी थी, आपको जेम्स वेब की लिखनी थी। और ह्यूमैनिटी में देखो, ह्यूमैनिटी में क्या काम रोल है इसका, कि हमारे ज्ञान को क्या करेगा, और बढ़ाएगा। हमें इस चीज का ज्ञान मिलेगा कि पृथ्वी पर जीवन कैसे संभव हुआ, ऐसे कौन कौन से ग्रह हैं जहां हैबिटेबल है, हमारे सिवा भी कोई और इस यूनिवर्स में रह रहा है या नहीं रह रहा, इसके बारे में नॉलेज मिलेगी। आगे आने वाले अंतरिक्ष मिशन के बारे में हमें जानकारी मिलेगी, पृथ्वी के फ्यूचर्स के बारे में, फ्यूचर के बारे में हमें जानकारी मिलेगी। तो ये सब मानव के लिए उसकी क्या है, उपयोगिता है। किन ग्रहों पर जल है, कहाँ फिर मिशन भेज सकते हैं, कहाँ नहीं भेज सकते हैं, वो सारी की सारी बातें किसमें आएंगी, जेम्स वेब के आगे मानव की उपयोगिता में आ जाएंगी। सिंपल क्वेश्चन था, देखो अगर पढ़ा है तो हो जाएगा, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन, ये हो गया, एक सेकेंड।
हाँ, जेम्स वेब के बाद देखो, इसके बाद अगला सेक्शन देखो कौन सा आता है क्वेश्चन, वैक्सीन के विकास का आधारभूत सिद्धांत क्या है, वैक्सीन कैसे कार्य करती है, कोविड 19 के टीकों के निर्माण हेतु भारतीय वैक्सीन निर्माताओं ने क्या-क्या पद्धतियां अपनाई। देखो ये भी मैंने last to last year he discuss कर दिया, जिस साल कोरोना आया था तब से वेट ही कर रहा था कब आएगा ये, लेकिन इस साल उसने ले लिया। देखो ये वैक्सीन विकास का क्या है, आधारभूत सिद्धांत क्या है, सबसे पहले तो हमें ये बताना है, फिर बताना है कि वैक्सीन कार्य कैसे करती है, कैसे वैक्सीन को जब हमारे अंदर इंजेक्ट किया जाता है तो आगे कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं जो इसमें होते हैं। कोविड नाइन्टीन टीकों के विकास के निर्माण हेतु कौन-कौन सी पद्धतियां हैं कि उसमें डीएनए का यूज किया गया है, उसमें वायरस का यूज किया गया है, उसमें एमआरएनए का यूज किया, जो डिफरेंट डिफरेंट वैक्सीन्स के टाइप से उनमें से भारतीयों ने कौन से वैक्सीन्स के टाइप का यूज किया। तो देखो इसको भी देखो काफी टाइम लगेगा अदरवाइज डिस्कस करने में। इसको देखो मैं यहां से दिखाता हूं जो हमने क्लास में पढ़ा था। देखो ये रहा, देखो इसका मूल सिद्धांत क्या कहता है। इसका मूल सिद्धांत कहता है कि जब हम वैक्सीन देते हैं तो वो हमारे शरीर में एंटीबॉडीज के निर्माण को प्रेरित करता है। हमारे शरीर में एंटीबॉडीज बन जाती हैं जो क्या करती हैं, हमारे अंदर बनी रहती हैं और याद रखती हैं कि ये वाला इन्फेक्शन हुआ था। मतलब कुल मिला के कहना यह है कि ये एंटीबॉडीज को शरीर में बनाता है, किसी वायरस के प्रति एंटीबॉडीज को शरीर में बनाता है और उनकी क्या करता है, उनको शरीर में छोड़ देता है और वो हमेशा याद रखती हैं कि ये हमें इन्फेक्शन हुआ था और अगली बार जब भी इन्फेक्शन होगा तो उन्हें नए सिरे से बनने की जरूरत नहीं है, वो तुरंत अपने आप से अपना काम करना शुरू कर देंगे। देखो इसको शॉर्ट में देखो इस तरह से देख सकते हैं है ना, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन हमारे शरीर को बीमार किए बिना उस वायरस के प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने में मदद करती है। हमारे शरीर को इन्फेक्टेड नहीं करती हैं बहुत ज्यादा, लेकिन हमें क्या करती हैं, उन प्रतिरोधक क्षमता के साथ उन टी सेल और मेमोरी सेल के साथ बीटा सेल के साथ छोड़ देती हैं। अभी देखते हैं आगे क्या बोलता है, विभिन्न प्रकार के वैक्सीन सुरक्षा के लिए अलग-अलग विधियों से कार्य करते हैं, लेकिन सभी प्रकार के वैक्सीन द्वारा शरीर को memory cell, T killer cell, beta lymphocyte cell की आपूर्ति के साथ छोड़ दिया जाता है, जो याद रखती हैं कि भविष्य में उस वायरस से कैसे लड़ना है। अर्थात क्या कि ये हमारे अंदर एंटीबॉडीज का निर्माण कर देता है और वो एंटीबॉडीज याद रखती हैं कि फ्यूचर में अगर ये इन्फेक्शन होगा तो हमें कैसे उसको मारना है या कैसे उसको ब्लॉक करना है। ये इसका मूल सिद्धांत है वैक्सीन का, कि शरीर में एंटीबॉडीज का निर्माण करना जो फ्यूचर में क्या करेगा, अगर फिर से इन्फेक्शन होता है तो वो इनको याद करे कि हाँ इस तरह से मैंने उससे क्या किया था, फाइट किया था, और वापस से उनको क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा। यही इसका मूल सिद्धांत है। फिर इसके कई सारे वेज हैं जो ये आठ नौ दस चरण हैं इसके, कि कैसे शरीर में वैक्सीन को प्रवेश कराया जाता है, कैसे उससे एमआरएनए बनता है, कैसे उससे स्पाइक प्रोटीन, वो सारा एक लंबा प्रोसेस है, ठीक है। इसके बाद देखो दूसरे में, वो भी हमने पूरा डिस्कस किया था। देखो वैक्सीन के प्रकार देखो, इसमें देखो आपको क्या करना था, देखो चार्ट बना हुआ था, इन्हीं में से आपको ढूंढ के लिखना था। देखो जेनेटिक वैक्सीन, देखो ये जेड कोविड जो अब बनी है जायडस कैडिला के द्वारा बनी है, first DNA plasmid based vaccine है जो बिना इंजेक्शन के दी जाती है। इसको लिखना था कि ये जेनेटिक वैक्सीन हैं। दूसरा देखो होल वायरस वैक्सीन था, इसमें देखो ये रहा कोवैक्सीन था, जो कोवैक्सीन है वो होल वायरस वैक्सीन का प्रकार है। फिर देखो कौन सा था, हमारी कोविशील्ड वायरल वेक्टर वैक्सीन का प्रकार था। इस तरह से हमें क्या करना था, आगे मैंने इसको पूरा डिटेल में भी करवाया था, हर वैक्सीन को हमने डिटेल में पढ़ा था कि किस तरह से बनती है। तो आपको क्या करना था, इनमें से उनको सिलेक्ट करके ही वहां पर लिख देना था। और ये देखो इसका पूरा प्रोसेस यहाँ लिखा हुआ है जेड कोडी वाले का कि ये किस तरह से बनी थी, इसका प्रोसेस भी मैंने पूरा लिखाया था। तो ये आपको क्या करना है, कुल मिला के आपको लिखना था कि उसका मूल सिद्धांत क्या है। मूल सिद्धांत बताता है कि वो हमारे अंदर क्या करेगा, प्रतिरोधक क्षमता को विकसित कर देगा, बिना इन्फेक्शन किए हुए हमें, बिना हमें बीमार किए हुए हमें अंदर क्या बना देगा, प्रतिरोधक कोशिकाओं का निर्माण कर देगा, प्रतिरोधक क्षमता का निर्माण कर देगा, और अगली बार इन्फेक्शन होगा तो हम उससे लड़ने में समर्थ होंगे। तो ये इसका क्या था, एक बेसिक कंसेप्ट था किसका, वैक्सीन का। तो वैक्सीन क्या था, ये वैक्सीन का प्रोसेस पूरा हमने क्लास में पढ़ा था, कुछ नहीं करना था, आपको जाके लिख के आना था। आगे देखो, इससे अगला देखो, भारत में तटीय अपरदन के कारणों एवं प्रभावों को समझाइए। खतरे का मुकाबला करने के लिए उपलब्ध तटीय प्रबंधन तकनीकें क्या हैं। देखो ये डिजास्टर मैनेजमेंट में हमने किया था क्वेश्चन। देखो इसमें आपको बताना क्या है, देखो सबसे पहले आपको बताना है कि तटीय अपरदन है क्या, थोड़ा सा शॉर्ट में बताएंगे, फिर उसके कारणों को बताएंगे। कारणों में देखो क्या बताएंगे, नेचुरल कारण और एंथ्रोपोजेनिक कारण, मानव जनित कारण और प्राकृतिक कारण। फिर उसके क्या करेंगे, प्रभावों को समझाएंगे, सही है। और इसके बाद क्या हो जाएगा, इसके खतरे का मुकाबला करने के लिए उपलब्ध तटीय प्रबंधन तकनीकें क्या है। तो ये सारा हमें क्या करना है, आपको इसमें बताना था। तो देखो इसको किस तरह से देखेंगे, देखो ये था कोस्टल इरोजन। देखो कोस्टल इरोजन में कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको कोस्टल इरोजन लिखना था कि क्या है। देखो स्थानीय जल स्तर में वृद्धि हो जाए, देखो सी लेवल राइज हो जाए। दूसरा, अगर सागरीय तरंगों का वेग क्या हो, ज्यादा हो, या क्या हो, तटीय बाढ़ आ जाए। इन सब के प्रभाव में जब तटीय भूमि का क्षरण हो जाता है, वहां पर उसका क्या हो जाता है, वहां की मिट्टी, वहां की बालू, वहां की चट्टाने अगर क्या हो, सागर के अंदर चली जाएं, घुल जाएं, तब उसे क्या बोलते हैं, कोस्टल इरोजन।
कुल मिला के यही लिखना था कि आपको क्या करना है, स्थानीय जलस्तर में वृद्धि तीव्र पवन, तीव्र लहरों के द्वारा या तटीय बाढ़ के द्वारा। अगर क्या हो, जो तट की चट्टाने हैं उनका क्षरण हो जाए या वो बह जाए सागरीय जल में, तो उसे क्या बोलते हैं, कोस्टल इरोजन कहा जाता है। फिर देखो उसके हमें टाइप लिखने थे कि दो तरह से ये हो सकता है, या तो नेचुरल कारण हो सकते हैं या एंथ्रोपोजेनिक कारण हो सकते हैं। देखो नेचुरल कारण कौन से होंगे, जैसे सागरीय लहरें, सागरीय लहरें आएंगी और तट पर क्या करेंगी, प्रहार करेंगी, उससे वहां की भूमि में क्या हो जाएगा, कटाव हो जाएगा। दूसरा साइक्लोन्स, चक्रवात, चक्रवात आते हैं तो तीव्र लहरें उत्पन्न होती हैं, उससे क्या होगा, तट पर उसका प्रहार होगा तो उससे इरोजन होगा। टाइड्स भी नेचुरली क्या करते हैं, कोस्ट का इरोजन करते हैं। सुनामी के कारण भी हमें देखने को मिलता है। सी लेवल राइज, देखो नेचुरली भी क्या होता है, सी लेवल राइज होता है। जैसे आइस एज हो गया तो उसमें कम हो गया, या उसके बाद फिर से वार्म पीरियड आया तो आइस क्या हो गया, जैसे अब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से सी लेवल, वो एंथ्रोपोजेनिक में आएगा। तो नेचुरली भी क्या होता है, सी लेवल राइज करता है। इसके अलावा ओशन करंट भी होती हैं, लॉन्ग लॉन्ग शोर करंट होती हैं जो तट के साथ साथ बहती हैं। देखो इस तरह की करंट्स होती हैं कुछ। अगर मान लो ये आपका तटीय भाग है तो इस ऑब्लिक रूप में जब हवाएं चलती हैं तो यहां पर तट के साथ साथ ऐसे तरंगे चलती हैं जिन्हें लॉन्ग शोर करंट कहा जाता है। तो ये भी तट का क्या करती हैं, अपरदन करती हैं। तो ये सारे आपको नेचुरल फैक्टर लिखने थे, ये देखो मैंने ये हमने लिखा हुआ है। फिर देखो एंथ्रोपोजेनिक रीजन में देखो क्या आएगा, इनमें देखो कोरल माइनिंग आती है। कोरल क्या करती है देखना इधर, मान लो कि ये आपका तटीय भाग है और यहां पर आपकी कोरल है, तो जो यहां से जो लहरें आएंगी उनको क्या करेगी, ये ब्रेक कर देगी। तो आपका जो ये तट है ये इससे क्या हो जाएगा, संरक्षित हो जाएगा। तो क्या करेंगी आपको, अगर आपने इस कोरल का क्या कर दिया, इसकी माइनिंग कर दी, इसको हटा दिया अगर, तो अब लहरें सीधा आके क्या करेंगी, तट से टकराएंगी और इसको डैमेज करेंगी। इसी तरह सैंड माइनिंग, आपने तट पर क्या किया, यहां पर आपके सैंड है, अगर उसको हटा दिया तो ये अगर हट गई यहां से तो क्या होगा, आपका तट निकल आएगा और यहां पर लहरों का प्रहार भी बहुत तीव्र होने लगेगा। तो आपने उसके सुरक्षा कवर को हटा दिया। डिफॉरेस्टेशन, मैंग्रोव वनों का आप क्या करोगे, डिफॉरेस्टेशन करोगे तो क्या हो जाएगा, आपका सागरीय जो तट है वो लहरों के प्रति, इसके बाद टाइड्स के प्रति अधिक प्रभावी हो जाएगा, तो उससे भी क्या हो जाएगी, आपका कोस्टल इरोजन होगा। अब देखो ग्लोबल वार्मिंग के कारण भी होगा, ग्लोबल वार्मिंग से टेम्परेचर बढ़ेगा, उससे सी लेवल राइज होगा, सी लेवल राइज होगा तो आपका कोस्टल इरोजन बढ़ जाएगा। इसके अलावा साइक्लोन की तीव्रता और आवृत्ति में वृद्धि होगी तो जो लहरें जो आ रही हैं वो क्या हो जाएंगी, और तेज हो जाएंगी, उनमें ऊर्जा की मात्रा ज्यादा होगी, ज्यादा होगी तो इरोजन भी क्या करेंगी, ज्यादा करेंगी। इसके अलावा देखो क्या था, डैम का निर्माण। अब देखो मान लो कि ये तटीय भाग है, यहां पर आपके तट पर क्या है, सैंड है, सैंड का क्या है, कवर पाया जाता है और रिवर्स ये सैंड को लाती है।
अगर हमने पीछे क्या बना दिया, यहाँ पर एक डैम बना दिया, तो ये जो यहाँ पर आपूर्ति हो रही थी अवसादों की वो अब नहीं हो पाएगी। जब आपूर्ति नहीं होगी तो ये जो तट हैं वो क्या हो जाएंगे, नग्न हो जाएंगे, अनावृत हो जाएंगे और लहरों के प्रहार से क्या हो जाएगा, इनका अपरदन हो जाएगा। तो ये भी मानव जनित कारण है। अनियोजित विकास, अनप्लान्ड डेवलपमेंट। जब अनियोजित विकास होता है तो हम क्या करते हैं, मान लो तट के पास रेस्टोरेंट बन रहे हैं, वहां पर होटल बन रहे हैं, तो वहां वो बीच के पास से क्या करते हैं, वहां पर सैंड ड्यून्स को, जो बालूका के स्तूप होते हैं उनको हटा देते हैं, बीच को साफ कर देते हैं, वहां से रेत को हटा देते हैं, उससे क्या हो जाएगा, कोस्टल इरोजन बढ़ेगा। इसके बाद देखो ये सारे के सारे क्या है, एंथ्रोपोजेनिक रीजन है, तो ये आपको उसमें लिख के आना था। और फिर वो कह रहा था क्या कि इससे क्या होगा, प्रोटेक्शन कैसे करें, संरक्षण की देखो विधियां वो पूछ रहा था कि मेथड्स क्या है संरक्षण के। तो देखो संरक्षण के मेथड कौन से हो सकते हैं, देखो वनीकरण करो, मैंग्रोव को लगाओ, आप कोरल का रिस्टोरेशन करो, कोरल के आपको जो डैमेज हो रहा है उससे उसे संरक्षित करो, नेचुरल बैरियर है, लेगून्स का वहां पर संरक्षण करो। इसके अलावा देखो बीच नरिशमेंट क्या बोलते हैं, बीच नरिशमेंट का मतलब होता है कि आप आर्टिफिशियली यहां पर क्या करो, बालू की आपूर्ति करो। इस पर अगर बालू डाल देंगे इस तट पर तो ये सारा का सारा तट ढक जाएगा और इस पर इसका प्रहार क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसके अलावा देखो इसमें अभियांत्रिकी विधियां भी, इंजीनियरिंग विधियां क्या है, सी वॉल का निर्माण करना, कि मान लो कि ये आपका तट है और आपने यहाँ पर सी वॉल से इसको क्या कर दिया, यहाँ पर आप इसको ऐसे सी वॉल यहाँ पर बना दोगे तो ये तट क्या हो जाएगा, इससे संरक्षित हो जाएगा। कंक्रीट की बना सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ब्रेकर, ब्रेकर देखो कैसे होते हैं, इस तरह का मान लो आपका है तो यहाँ पर क्या किया जाता है, इस तरह के खड़ी खड़ी दीवारें बना दी जाती हैं बीच बीच में टुकड़ों में, तो जब लहरें आएंगी तो कोरल की तरह जैसे थी इससे टकरा के क्या हो जाएंगी, टूट जाएंगी, उनकी ऊर्जा की मात्रा कम हो जाएगी, ब्रेकर्स। इसके बाद है गायरोनीज भी होती है। ये क्या होता है देखो, इसके अंतर्गत मान लो कि ये तट है आपका और इस पर इस तरह से क्या किया जाता है, इस लंबवत रूप में ऐसे स्ट्रक्चर्स को बना दिया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया था एक लॉन्ग शोर करंट जो तट के साथ साथ यूं बहती है यूं, तो जब ये क्या करेंगी या यूं बहती हैं तो ये क्या करेंगी, जो यहां से जो अवसाद लाए थे उनको यहां पर एकत्रित करती चली जाएंगी, तो बीच पे से आपका तट का अपरदन कम होगा। तो इस तरह की स्ट्रक्चर भी बनाई जाती है। इसी तरह जेटीज भी होती हैं, वो भी इसी तरह की स्ट्रक्चर्स हैं। अब एक नया आया जियो टेक्सटाइल ट्यूब्स, देखो ये न्यूज में भी बना हुआ था जियो टेक्सटाइल न्यूज, ये geo textile sorry tube, tube में क्या होता है, इसमें इस तरह के बोरे बने होते हैं जिसके अंदर आप बालू भर देते हो और ये यहाँ लग गई, फिर अगली बालू यहाँ लग गई एक, तो ये क्या है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली मेथड है। इसमें आपने ना तो कंक्रीट का यूज किया, सिर्फ बोरे हैं, जियो टेक्सटाइल्स हैं, उसको इस तरह से भर भर के किनारों पर, ये मान लो आपका तट है तो यहाँ पर यूं यूं करके क्या कर दिया जाता है, इनको लगा दिया जाता है, जिससे क्या हो, सागरीय लहरें इससे ही टकराएं।
तो ये जियो टेक्सटाइल ट्यूब भी क्या है, ये एनवायरमेंट फ्रेंडली मेथड है, ये सारी डिस्कस हमने किया था। तो ये सारा का सारा आपको इसके अंदर लिखना चाहिए था क्या, कोस्टल इरोजन में। कोई ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था, आपके नॉलेज में रहता है ये सब। इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जो आपको नहीं पता है? कोरल माइनिंग आपको पता है, कोरल रीफ में हम पढ़ते हैं कि इनका विनाश हो रहा है। आपको कुल मिला के करना क्या था, लहरों की तीव्रता को बढ़ाना था कि लहरों की तीव्रता किस किस प्रोसेस से बढ़ सकती है और तट किस किस से और सुभेद्य बन सकते हैं। तो एक की तो तट की तो आपको क्या दिखानी है, कमजोरियाँ दिखानी है और लहरों की तीव्रता दिखानी है। तो देखो कोरल माइनिंग से क्या हो जाएगी, लहरों की तीव्रता और बढ़ जाएगी। सैंड माइनिंग से तट बेचारा और सुभेद्य हो जाएगा। निर्वनीकरण से भी तट सुभेद्य हो जाएँगे। ग्लोबल वार्मिंग से क्या हो जाएँगी, लहरें तीव्र हो जाएँगी, सी लेवल राइज हो जाएगा, बेचारा तट कट जाएगा। डैम निर्माण से भी इसका क्या हो जाएगा, सुभेद्य हो जाएगा, क्योंकि ऊपर से आपके पास मलबा नहीं है। अनियोजित विकास से भी हम क्या कर रहे हैं, तटों को सुभेद्य बना रहे हैं। और आगे ये सी वॉल, इन सबसे देखो संरक्षण के उपायों से हम तट को क्या कर रहे हैं, मजबूत कर रहे हैं और वेव्स को थोड़ा कमजोर कर रहे हैं। बस कुछ नहीं है, आपको वेव की मजबूती और दूसरा क्या, तटों की जो सुभेद्यता है उसको बढ़ाना था, बस यही करना था। इन वेव की तीव्रता को कम कर दो, सुभेद्यता को बढ़ा दो, तो क्या हो जाएगा, इसका उल्टा आपको देखना है। तो कुल मिला के आपको करना क्या था, अगर मैं मानूं तो आपको क्या करना है, आपको कुल मिला के आपको इनकी तीव्रता को क्या करना था, तीव्रता से थोड़ा सा वेव को बढ़ा दो, वेव्स की तीव्रता को क्या कर देना है आपको। जब इरोजन करना है, इरोजन करना है तो आपको क्या करना है, वेव्स की तीव्रता को बढ़ाना है और तट को क्या बनाना है, सुभेद्य बनाना है, मतलब इसकी स्थिति को कमजोर करना है, बस इतना ही करना था। तो इसके अलग अलग ये सारे तरीके थे। अब जब हमें इसका क्या करना है, संरक्षण करना है, तो हमें क्या करना है, सिर्फ इस तीव्रता को, जो वेव्स हैं इनकी तीव्रता को क्या कर दें, कम कर दें, और तट जो सुभेद्य है इसकी सुभेद्यता को भी क्या कर दें, कम कर दें, मतलब इसको सुरक्षा को थोड़ा मजबूत कर दें। और इसकी नेचुरल मेथड भी हैं और कौन से हैं, अभियांत्रिकी मेथड भी है। बस इतना ही आपको इस क्वेश्चन में लिखना था और ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता। अब देखो इससे अगला देखो क्वेश्चन कौन सा था, देखो ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा था। देखो इसको आपको डायरेक्ट क्वेश्चन तो आप नहीं कर सकते, इसको आपको अलग अलग जगहों से इसको इकट्ठा करना होगा। एक साथ एक क्वेश्चन अगर आप सोचो इसका आंसर बनेगा तो नहीं बन पाएगा, आपको अलग अलग जगहों से चीजों को, कंटेंट को लाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा थोड़ा सा, टफ नहीं है इतना। देखो इसको, इसमें देखो क्या लिखा है, क्या आपके विचार में भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकता का 50% भाग वर्ष 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा से प्राप्त कर लेगा? ठीक है, फिर क्या बोलता है कि अपने उत्तर में इसके औचित्य को सिद्ध कीजिए, मतलब इसके पक्ष में आप जो कह रहे हो कि अगर हाँ या ना, अगर हाँ तो आप उसके पक्ष में क्या लिखो, प्रमाण दो। जीवाश्मीय ईंधनों से सब्सिडी हटाकर उसे नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों में लगाना उपयुक्त उद्देश्य की पूर्ति में किस प्रकार सहायक होगा, समझाइए। कि आप अगर क्या करो, जो आप फॉसिल फ्यूल्स को, पेट्रोलियम को आप सब्सिडी दे रहे हो, उसको अगर हम हटा के फॉसिल फ्यूल्स को किसमें दे दें, रिन्यूएबल एनर्जी में दे दें, नवीकरणीय ऊर्जा में दे दें, तो क्या इस पूर्ति में सहायक होगा ये ये जो हमारा टारगेट्स हैं क्या इसमें ये सहायक होगा? तो देखो सबसे पहले हमें क्या लिखना होगा, सबसे पहले तो हमें इसके बारे में बताना होगा कि वो ये बात कह क्यों रहा है, ये 50% वाली वो बात कह क्यों रहा है। देखो उसका कारण है कि जब भारत प्रधानमंत्री ग्लासगो में गए थे तब उन्होंने पंचामृत दिया था, उसमें उन्होंने कहा था कि भारत 2030 तक क्या करेगा, अपनी ऊर्जा आवश्यकता का 50% नवीकरणीय ऊर्जा से प्राप्त करेगा और 500 गीगावाट एनर्जी क्या किससे होगी, इसी क्षेत्र से होगी। तो ये टारगेट हमने वहां अपने लिए सेट किए थे। तो उसी संदर्भ में इसने एक क्वेश्चन पूछ लिया कि क्या भारत इसको प्राप्त कर लेगा, और फिर वो पूछता है कि अगर कर लेगा तो आप इसके पक्ष में क्या करो, प्रमाण दो कि कैसे वो प्राप्त कर लेगा। तो देखो इसको कैसे लिखना था। देखो सबसे पहले तो यही है कि देखो ये यहां से क्वेश्चन उठाया, देखो ये लिखा था, मैंने कराया भी था क्लास में कि 50% एनर्जी रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करना चाहता है 2030 तक। तो यहीं से देखना और इसी के नीचे देखना आगे ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव भी लिखवाया था मैंने कि green grid initiative, international solar alliance भी लिखाया था। इन सभी से इस टारगेट को क्या किया जाएगा, प्राप्त किया जाएगा। इस पर मैंने चर्चा भी की थी और यह भी बताया था कि भारत अपने टारगेट को समय से जो पहले के टारगेट थे आईएनडीसी के, वो पहले ही प्राप्त कर चुका है। अभी बताता हूं उसको कैसे इसको लिखना है। तो ये यहीं से ये क्वेश्चन आया था, इसको देखो कैसे सॉल्व करना है। देखो देखना, पहले तो उसने बोला कि 2050 तक हम 50% एनर्जी का रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करना है। देखो कैसे, हमें इसके पक्ष में कहना कि हाँ, हम ये लिखें कि हाँ भारत इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, क्योंकि अब देखें क्योंकि रीजन देना यहीं से शुरू हो गया, क्योंकि क्योंकि भारत ऑलरेडी 2030 के पहले के लक्ष्यों को 9 साल पहले ही प्राप्त कर चुका है। न्यूज में बना रहा है ये, न्यूज में ये था कि भारत ने जो 2030 के लिए अपने पिछले एनडीसी में नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन में जो टारगेट सेट किए थे वो 9 साल पहले ही प्राप्त कर लिए हैं। वो टारगेट क्या था, 40% कुल ऊर्जा का रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करना, नवीकरणीय ऊर्जा का से 40 परसेंट हमारी कुल ऊर्जा की डिमांड पूरी करनी। तो ये भारत नौ साल पहले ही प्राप्त कर चुका है। तो जब इसको प्राप्त कर लिया तो it means ये उसके पक्ष में एक प्रमाण है कि भारत ने जो पिछले लक्ष्य हैं उनको ही समय से पहले प्राप्त किया है, तो यह भारत से उम्मीद है कि वो अगले लक्ष्यों को भी प्राप्त कर लेगा। अब वो कहेगा कि भारत के पक्ष में प्रमाण दो, तो आप सबसे पहले क्या लिखना कि सबसे पहले सोलर एनर्जी के पक्ष में दो कि भारत इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है क्योंकि भारत में सोलर एनर्जी की पर्याप्त संभावना है। भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है जहां पर अच्छे खासे दिनों तक क्या रहता है, सन की उपलब्धता रहती है, ठीक है, अधिक तापमान बना रहता है, तो भारत सन एनर्जी में अच्छा काम है कर सकता है। इसके माध्यम से हम हमारे लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। पहले तो सोलर पे लिखना होगा, और इसमें भी क्या लिखना होगा कि भारत की ग्रिड के प्रोजेक्ट के साथ साथ भारत क्या कर सकता है, कैनाल क्षेत्र में भी भारत की बहुत सारी परियोजनाएं हैं कि भारत कैनाल के ऊपर क्या कर रहा है, सोलर एनर्जी के पैनल लगा रहा है, तो उन सोलर पैनल से हम क्या कर सकते हैं, ऊर्जा की प्राप्ति कर सकते हैं सोलर एनर्जी की। इसके अलावा रूफ टॉप जो है, छतों पर जो लगता है रूफ टॉप जो है, तो रूफ टॉप पे भारत ने अपनी अभी क्षमता का उतना दोहन नहीं किया, इसमें भी अभी बहुत सारी संभावनाएं हैं। ये डिसेंट्रलाइजेशन है, विकेंद्रीकरण है सोलर एनर्जी का, तो इस विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया से भी भारत क्या कर सकता है, कैनाल और रूफ टॉप ये क्या है, मेनली रूफ टॉप विकेंद्रीकरण है किसका, एनर्जी का। इसके अलावा एग्रीकल्चर में जैसे है सोलर पंप आदि, ये भी क्या है, विकेंद्रीकरण है, जिनके माध्यम से हम इन लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा भारत के द्वारा सोलर पार्क की स्थापना की जाती है, जिसके माध्यम से हम इन टारगेट्स को प्राप्त कर सकते हैं। ये तो हमने इसका सोलर का जो इसकी संभावनाएं लिखा कि हाँ इसके माध्यम से हम सोलर एनर्जी के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। फिर हम क्या लिखेंगे, फिर हम बात करेंगे विंड एनर्जी की, कि भारत में क्या होता है, भारत मानसूनी क्षेत्र में पड़ता है, तो मई से लेकर सितंबर तक यहाँ मानसूनी पवनों की क्या रहती है, प्रचुरता रहती है, जिससे भारत में विंड एनर्जी की पर्याप्त संभावनाएं हैं, जिससे वह भारत के लक्ष्य लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा भारत में क्या है, भारत में आपको ऑफशोर जो है इसकी भी बहुत सारी संभावनाएं हैं, ऑफशोर विंड एनर्जी की, मतलब तट से दूर सागर में जो हम क्या कर सकते हैं, फ्लोटिंग प्लांट्स लगा सकते हैं, किसके, विंड मिल्स, किसकी भला, सोलर इसकी विंड की। तो विंड टरबाइंस को वहां पर ऑफशोर जो विंड एनर्जी है उसकी भारत में बहुत संभावना है। अभी न्यूज में भी ये रहा था कि भारत ने ऑफशोर की क्या पॉलिसी पर चर्चा चल रही थी उसमें कि वो न्यूज में आ रहा था। तो ये वाला ऑफशोर पे भी भारत क्या कर सकता है, हमें बताएंगे कि भारत के ऑफशोर पवन ऊर्जा की बहुत सारी संभावनाएं हैं। रीजन क्या है, देखो जो तट से जो स्थलीय भाग होता है वहां पर एयर का फ्रिक्शन बहुत होता है, घर्षण बहुत होता है, लेकिन जो सागरीय भाग है वहां पर कोई फ्रिक्शन नहीं है, फ्रिक्शन बहुत नेग्लिजिबल है, बहुत ही कम फ्रिक्शन है, जिससे विंड की स्पीड क्या रहती है, बहुत ज्यादा रहती है।
दूसरा, वहां पर लैंड की उपलब्धता को लेकर कोई भी डिस्प्यूट नहीं है। सबसे बड़ी जो दिक्कत सोलर और विंड में यही आती है कि लैंड कैसे एक्वायर करें, इनके लिए बड़े फॉर्म्स के लिए भूमि की उपलब्धता नहीं हो पाती है। तो ये आपका विंड जो है, ऑफशोर जो है, भारत की पॉसिबिलिटी काफी है, क्योंकि भारत की छिहत्तर सौ किलोमीटर लंबी क्या है, तटीय सीमा है। तो इस क्षेत्र में इसकी बहुत संभावना है जिसके माध्यम से हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। तो हम विंड एनर्जी के बारे में बताएंगे, सोलर एनर्जी के बारे में बताएंगे। देखो इसके बाद एक चीज और मैं कहना चाहूंगा, यहां पर उन्होंने टोटल एनर्जी की बात की है। देखो भारत ने जो अपना नया एनडीसी दिया है उसमें इलेक्ट्रिसिटी की बात की गई है कि भारत अपनी कुल ऊर्जा का 50% इससे प्राप्त करेगा, ये कहा गया है इसमें। लेकिन उस जो हमने एनडीसी दिया है उसमें कहा है भारत अपनी कुल इलेक्ट्रिसिटी क्षमता का 50% करेगा। तो एक में इलेक्ट्रिसिटी है और यहां जो कहा गया है वो ऊर्जा है। तो हम इसको ऊर्जा के रूप में लेंगे तो थोड़े और पॉइंट निकल आएंगे। इलेक्ट्रिसिटी उसने नहीं कहा तो हम मानेंगे भी नहीं। तो हम यहां पर इसको और किससे जोड़ सकते हैं, बायो फ्यूल से भी जोड़ सकते हैं कि भारत ने अभी हाल ही में अपनी बायोफ्यूल पॉलिसी 2018 भी जारी की है और भारत में अभी ई ट्वेंटी ब्लेंडिंग है ट्वेंटी परसेंट, उसके भी लक्ष्य को क्या किया गया, पहले ले आया। तो इन सबसे हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा देखो इतने से कुछ नहीं होगा, इसके अलावा जो कॉमन प्रयास हैं वो भी तो लिखने होंगे। जैसे भारत ने आरपीओज लाया, भारत ने रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन, मतलब जो डिस्कॉम्स हैं, वितरण प्रणालियां, उन पर यह बाध्यता है कि आप इतना प्रतिशत जो है वो नवीकरणीय ऊर्जा से खरीद के ही आगे डिस्ट्रीब्यूट करोगे। तो भारत ये नए आरपीओ भी लेके आया अभी 2030 तक के। तो ये आरपीओ क्या करेंगे, डिस्कॉम को बाध्य करते हैं कि आप क्या करें, नवीकरणीय ऊर्जा को खरीदें अपने कुल शेयर में। इसके अलावा सोलर एनर्जी के लिए क्या आए हैं, सोलर एनर्जी के लिए आपको बैटरी जो स्टोरेज सिस्टम है, स्टोरेज से संबंधित क्या है, ऑब्लिगेशन भी लाए गए हैं। इसका नाम है एनर्जी स्टोरेज ऑब्लिगेशन, ईएसओ लाए गए हैं कि सोलर एनर्जी, ये सोलर एनर्जी के संदर्भ में है कि सूर्य ऊर्जा हमें दिन में मिलती है, लेकिन शाम के बाद हम उस ऊर्जा का क्या नहीं कर सकते हैं, यूज नहीं कर सकते हैं, और पीक टाइम शाम का होता है। तो पीक टाइम के लिए हम एनर्जी को क्या करें, दिन में कंजर्व कर लें, अगर स्टोर कर लें तो शाम में उसका यूज किया जा सकता है। तो जो एनर्जी जो ऑब्लिगेशन है स्टोरेज के, ये भी भारत सरकार अभी लेके आई है। इसके अलावा हम ये भी लिख सकते हैं कि भारत ने अपने ट्रांसमिशन नेटवर्क है जो, उसको भी भारत क्या कर रहा है, मजबूत करने का विस्तार कर रहा है। उसका उसका टारगेट शायद सत्ताईस हजार या चौबीस हजार सर्किट किलोमीटर उन्होंने टारगेट रखा है कि इतनी ट्रांसमिशन लाइन, क्योंकि देखो सोलर और विंड में सबसे बड़ी प्रॉब्लम किसमें आ रही है, आपको उसको ग्रिड में उसको कैसे एसिमिलेट करें, ग्रिड में कैसे लेके आए। ये दूरस्थ स्थानों पर होते हैं, वहां से इसको ग्रिड लाइनों से जोड़ने के लिए आपको ट्रांसमिशन लाइंस चाहिए। तो वो ट्रांसमिशन नेटवर्क को भारत क्या कर रहा है, मजबूत करने की प्रयास कर रहा है। इसके अलावा भारत सरकार और भी बहुत सारे प्रयास कर रही है, जैसे जैसे भारत सरकार इंसेंटिव दे रही है।
जो मैन्युफैक्चरर हैं उनको क्या दे रही है, इंसेंटिव दे रही है। जैसे अभी आया था प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव भारत सरकार ने सोलर एनर्जी के लिए 2022 के बजट में जारी की है, जिसे क्या बोलते हैं, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। उत्पादन जो मैन्युफैक्चरर हैं उनको क्या दिया जाएगा, प्रोत्साहन दिया जाएगा कि आप जो सोलर एनर्जी से संबंधित उपकरण है आप क्या करो, भारत में उनको उत्पादित करो, उनका मैन्युफैक्चरिंग करो। तो पीएलआई जैसे जो संबंध इंसेंटिव जो देने हैं वो भी भारत सरकार क्या कर रही है, पूरा प्रयास कर रही है कि उनको इंसेंटिव दिए जाए। जो लोग विंड एनर्जी को या सोलर एनर्जी को अपना रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी को अडॉप्ट कर रहे हैं, उनको भी विभिन्न तरह के क्या कर रहे हैं, इंसेंटिव सरकार के द्वारा वित्तीय सहायता दी जाती है। तो ये सब भारत सरकार क्या कर रही है, कम करने का प्रयास, सॉरी भारत सरकार इसको बढ़ाने का प्रयास कर रही है। ठीक है, तो आरपीओ हो गया, एनर्जी स्टोरेज ऑब्लिगेशन हो गया, ट्रांसमिशन नेटवर्क को बढ़ावा दे रहा है, उसके बाद इंसेंटिव दे रही है भारत सरकार मैन्युफैक्चरर को कि आप यहाँ पर उत्पादन करो, जिससे एक माहौल बनता है कि आप क्या करोगे कि इस क्षेत्र में निवेश आएगा और भारत में इसकी क्या होने की संभावनाएं बढ़ती जाएंगी। इस प्रकार भारत अपने लक्ष्यों को क्या कर सकता है, इन सभी प्रयासों से प्राप्त कर सकता है। अब देखो इसके बाद वो क्या कहता है, कह रहा है कि अगर हम जीवाश्मीय ईंधन वाली जो सब्सिडी है वो अगर इधर दे दें तो क्या भारत अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर पाएगा? तो कहेंगे हाँ, इससे क्या हो सकता है, हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता मिल सकती है। सहायता कैसे मिलेगी? रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हम क्या करेंगे, उस पैसे को यूज कर सकते हैं। ठीक है, भारत अभी मैंने पढ़ाया था कि ट्रांसमिशन नेटवर्क को क्या करना चाह रहा है, ग्रिड एंड ट्रांसमिशन नेटवर्क को बढ़ाना चाह रहा है। तो भारत क्या करेगा, उसे ट्रांसमिशन और ग्रिड नेटवर्क में क्या करेगा, यूज करेगा। इसके अलावा भारत क्या कर सकता है इसमें, इसके अलावा भारत उसको टैरिफ को क्या करेगा, टैरिफ कम करने में उसे क्या मिलेगी, मदद मिलेगी, आया ना। इसके अलावा वो जो रिन्यूएबल एनर्जी को अपना रहे हैं उन्हें टैक्स इंसेंटिव दे सकता है, टैक्स में कंसेशन दे सकता है। उन्हें क्या कर सकता है, उन्हें पीएलआई जैसी स्कीमों के तहत क्या कर, वित्त का प्रावधान कर सकता है, सहायता दे सकता है। वो तभी होगा ना कि जब क्या हो, आपका के पास पैसा हो। तो ये पैसा कैसे आ सकता है, अगर आप इधर सब्सिडी कम कर दो तो उस सब्सिडी को आप डाइवर्ट कर सकते हो इधर। देखो एक अनुमान ऐसा है कि अगर भारत अपने 2030 तक के सोलर और विंड के लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहता है तो भारत को लगभग 225 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है। 225 बिलियन डॉलर भारत को चाहिए अगर वो सोलर और विंड के लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहता है। तो इतना पैसा उसे कहां से आएगा? तो कुछ पैसा तो यहां से आ सकता है, तो उसको वहां क्या लगाए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में लगाए, उसको ट्रांसमिशन जो ग्रिड संबंधी नेटवर्क है उसको फैलाने में लगाए, उसको क्या करे, टैरिफ को कम करने में लगाए जिससे लोग अपनाएं, लोगों को जो अपना रहे हैं उन्हें लोन की व्यवस्था करे, उनको जो मैन्युफैक्चरर है, क्योंकि भारत देखो सोलर और विंड में, सोलर में तो खासकर ज्यादातर उपकरण भारत को आयात करने पड़ते हैं, तो मैन्युफैक्चरर को वो क्या करे, प्रोत्साहन करेगा तो वो भारत में ही उन उपकरणों का जब निर्माण करेंगे तो धीरे धीरे विद टाइम, अभी तो नहीं, विद टाइम वो सस्ते होते चले जाएंगे और टेक्नोलॉजी और अच्छी क्वालिटी के उत्पाद यहाँ बनने लगेंगे। तो ये सब में आपको क्या चाहिए, आपको पैसा चाहिए जो आप यहां से लाओगे तो आप क्या कर सकते हो, इन लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक होगे। लेकिन फिर लास्ट में आप क्या लिखोगे, हाँ इन लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है परंतु इनके संदर्भ में क्या है, और भी हमें क्या करनी है, <laughs> जरूरतों की पूर्ति करनी है। जैसे देखो जो हमने वहां पर आप, मैंने आपको बताए थे क्या कि ये ये प्रयास किए जा रहे हैं, जैसे ट्रांसमिशन एंड ग्रिड का सिस्टम है, अभी इस पर काम किए जाने की जरूरत है। भारत में जो वित्तीय रिसोर्स है केवल इसी से पूरी नहीं हो सकती, इसीलिए हमें अंतर्राष्ट्रीय सहायता की भी जरूरत है पड़ेगी। तो हमें क्या करना है, जैसे ग्रीन क्लाइमेट फंड जो है उसमें से पैसा हमें प्राप्त करना होगा। ये सब चीजों को आप इसमें लिख सकते हो। भारत को अभी हमारा क्या करना है, जो ट्रांसमिशन करते हैं उस टाइम जो लॉस होता है उसको भी कम करने की जरूरत है। भारत अभी भी इंपोर्ट पर निर्भर है, इसे भी अभी कम करने की जरूरत है। ये सारे चैलेंजेस हैं, इसके साथ साथ हमें इन सब पर भी काम करने की जरूरत है, तब होगा। इसके अलावा हाँ ऊपर वाले पॉइंट में देखो पक्ष में एक आधा प्रमाण और भी लिख सकते थे, जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस का भारत पार्ट है, इसके बाद ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव का भारत पार्ट बना है, तो भारत को क्या मिलेगी, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग प्राप्त करने में आसानी होगी, जिससे भारत अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकता है। और यहां पर भी लिखेंगे कि हमें अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की भी आवश्यकता पड़ेगी, प्राइवेट सेक्टर की भागीदारी की हमें आवश्यकता है कि प्राइवेट सेक्टर इसमें क्या करे और इन्वॉल्व हो। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हमें लिखना था। तो देखो इसमें लिखना कैसे था, सबसे पहले तो हमने क्या लिखा कि हाँ यस और नो, तो हमने बताया कि यस। फिर इसके पक्ष में हमने क्या दिए, प्रमाण दिए, तो कहाँ कहाँ से दिए, सोलर से दे दिया, फिर हमने किससे दे दिया, विंड से दे दिया, थोड़ा सा हमने बायोफ्यूल से दे दिया। फिर हमने बताया कि अलग अलग जो सरकार प्रयास कर रही है, जैसे हमने क्या रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन था, एनर्जी स्टोरेज ऑब्लिगेशन था, ट्रांसमिशन नेटवर्क को बढ़ा रही है। इसके अलावा हमने क्या देखा था, इंटरनेशनल सोलर अलायंस था, इसके अलावा ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव था, इसके अलावा भी बहुत सारे जो हम इस पे लिख सकते थे। मोर देन इनफ है कि इसके पक्ष में हम इतने प्रमाण दे दे तो बस। और उसके बाद हमें क्या लगाना देखिए, अगर हम पैसा उधर से इधर शिफ्ट करते हैं तो रिसर्च डेवलपमेंट में सहायता रहेगी, घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा मिलेगा, ट्रांसमिशन नेटवर्क का विस्तार कर सकते हैं, टैरिफ को थोड़ा कम कर सकते हैं, ये सारी चीजें इसमें आ सकती थी। तो देखो ये सारा का सारा इससे हो जाना चाहिए था। देखो इसमें हमने किया क्या, जो जो हमने पढ़ा उसको सबको एक जगह इकट्ठा कर दिया। सोलर को जो पढ़ा उसे ले आए, विंड पढ़ा उसे ले आए, बायोफ्यूल में जो पढ़ा उसे ले आए, ठीक है, पंचामृत में जो पढ़ा वो पढ़ लिया है, वहां जो डिस्कशन किया हमने कि भारत अपने टारगेट को प्राप्त कर चुका है उसको इसमें ले आए। और जो जनरल चीजें होती हैं कि अगर आपके पास पैसा होगा तो आप किस किस क्षेत्र में इन्वेस्ट करोगे, तो ये वाली उसको लिखा। तो ये आपकी समझ पर आधारित था, आपको अलग अलग जगहों से चीजों को लाना था एक जगह पर। तो नेक्स्ट देखो अब हम देखते हैं क्वेश्चन कौन सा है।
देखो ये सब लिखा हुआ था, ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव, ये सब इसमें था। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, इसको काफी टफ क्वेश्चन माना जा रहा है। देखो पृथ्वी की सतह पर प्रतिवर्ष बड़ी मात्रा में वनस्पति पदार्थ सेलुलोज जमा होता है। सेलुलोज किन प्राकृतिक प्रक्रियाओं से गुजरता है जिससे कि वह कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा अन्य अंत्य उत्पादों में परिवर्तित हो जाता है। मतलब कुल मिला के वो कहना चाह रहा है कि सेलुलोज किस तरह से विघटित होता है और उससे CO2 और जल का निर्माण हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा अन्य उत्पादों में वो बदल जाता है। देखो इसका अगर हम साइंस में जाएं तो केमिस्ट्री के रूप में बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस है, वो ना तो किसी को आ सकता है ना कोई कर सकता है, लेकिन हम अपने पढ़े से इसको कैसे कर सकते हैं। देखो इसको कैसे किया जा सकता है, इस क्वेश्चन को देखना। इस क्वेश्चन को हमने देखो पहले, सबसे पहले हमने बायोफ्यूल पॉलिसी पढ़ा था। बायोफ्यूल पॉलिसी में हम देखो पढ़ते हैं कि सेलुलोज जो सेकंड जनरेशन का फ्यूल होता है, कौन सा, सेकंड जनरेशन का, उसमें हम पौधे के जो अवशिष्ट भाग होते हैं जो लिग्नोसेलुलोज के बने होते हैं उसको हम बदलते हैं किसमें, एंजाइम के द्वारा बदल लिया जाता है शुगर में, और फिर उस शुगर को क्या करते हैं, आगे बदल दिया जाता है एथेनॉल में। इस तरह से ये प्रोसेस हमने वहां पढ़ा था। तो देखो इस प्रोसेस को मैं दिखाता हूं आप लोगों को। देखो देखो बायोफ्यूल की सेकंड जनरेशन में हमने ये पढ़ा था, देखो कि पेड़ पौधे, टहनियां, जैव भार जो प्लांट्स होते हैं, नॉन एडिबल प्लांट, गैर खाद्य भाग या खाद्य फसलों के गैर खाद्य भाग, फसलों के अवशेष, इसमें लिग्नोसेलुलोज होता है और एंजाइम के द्वारा शुगर में बदलता है और फिर वो किन्वन होता है और C two H five O H ethanol बन जाता है। तो एक तो प्रोसेस ये था जो आपको इसमें लिखना था कि ये पहले क्या होगा, पहले सबसे पहले जो सेलुलोज है वो किसमें जाएगा, सेलुलोज विभाजित होकर क्या करेगा, इसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो क्या कर देंगे, सेलुलोज को माइक्रो ऑर्गेनिज्म छोटे छोटे क्या कर देंगे, सरल पदार्थों में विखंडित कर देंगे। तो सरल पदार्थों में मतलब क्या, इसे डाइसैकेराइड या ट्राइसैकेराइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डाइसैकेराइड या ट्राइसैकेराइड, या यूं कह सकते हो इसको किसमें बदलेंगे, शुगर में बदल देंगे, इसको तोड़ देंगे। और तोड़ने के बाद देखो क्या होगा, तोड़ने के बाद माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस पर काम करना शुरू करेंगे सेल के अंदर। जब सेल के अंदर काम करते हैं तो ये फॉर्मूला लगता है। देखो आपने सुना होगा सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ये क्लास में हम करते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में six C O two plus six H two O. बस इसी को आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना ताकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, इन पदार्थों को तोड़ देते हैं और किसका यूज, ऑक्सीजन की उपस्थिति में इसको यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन का निर्माण करते हैं, और जितने पदार्थ को तोड़ देते हैं और जो शेष बचा होता है वो किसमें बदल जाता है, ह्यूमस में, और इसी प्रोसेस को ह्यूमिफिकेशन कहते हैं। और ये ह्यूमस अंत में किसमें बदल जाएगा? मिनरल्स में। और जो बच्चे पदार्थ हैं वो क्या हो जाएंगे? टूट के सी सिक्स बरा ओ सिक्स किसमें बदल जाएगा? इसमें। बस इतना ही आपको लिखना था इसमें, इससे ज्यादा आप इस क्वेश्चन की डिमांड में नहीं लिख सकते क्योंकि आपको इक्वेशंस याद नहीं रहती हैं, ना ही आपको इसने कहीं पढ़ा होगा। ये आपको जोड़ के लिखना था कि देखो ये डेड ऑर्गेनिक मटेरियल है, इसका माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने क्या कर दिया, अर्ध अपघटन करके इसको ह्यूमस में बदला। तो इस पूरे प्रोसेस में क्या निकलेगा? अगर कुछ पदार्थ जो बच गए वो तो किसमें बदल गए, ह्यूमस, और जो विघटित हो गए वो किसमें बदल जाएंगे, six C O two plus six H two O में। यहां पर भी बदला। अब इस ह्यूमस का भी आगे क्या होगा, अपघटन होगा, तो यहां पर क्या निकलेंगे, फिर सी ओ टू निकलेगी और एच टू ओ निकलेगा, और अंत में किसमें बदल जाएगा, मिनरल्स में बदल जाएगा। और इससे पहले वाला जो फेज था, हमें बस एक फेज यहां से लेना था कि सेलुलोज किसमें बदलेगा, सिंपल कंपाउंड शुगर्स में बदल जाएगा, और फिर शुगर आगे क्या हो जाएगी, विघटित होती चली जाएगी। ये भी नहीं लिखना तो बस आप इतने से ही काम चला सकते थे, ये रहा बस इस प्रोसेस से। फिर डेड ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसमें सेलुलोज होता है, इसके अपघटन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसे ह्यूमस में बदलते हैं, और जो बचा हुआ पार्ट ह्यूमस का वो आगे विघटित होकर मिनरलाइजेशन में बदल जाता है। और इस प्रोसेस में, हर प्रोसेस में क्या निकलती है, C O two plus H two O, C O two plus H two O, बस। और इस बायोफ्यूल वाले को आप इसके अंदर यूज कर सकते थे, बस इन दो को क्लब करके आप इसको लिख सकते थे। अब आप इसको अगर लिखना शुरू करोगे तो सबसे पहले तो लिखोगे कि इसमें कार्बोहाइड्रेट बनता कैसे है, तो पहले कार्बोहाइड्रेट बनाओ, फिर बताओ उसके पॉलीमर से सेलुलोज बनता है, और प्रत्येक वर्ष क्या होते हैं, ये इनके पत्तों के झड़ने से, टहनियों के पता पातों के मरने से ये क्या हो जाता है, मिट्टी में मिलता रहता है। और जब मृदा में होता है तो इसके डिकम्पोजर क्या होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसे तोड़ के अर्ध अपघटित करके ह्यूमस में बदलते हैं, जिस प्रोसेस में क्या निकलती है, सी ओ टू और एच टू ओ। जब उसका पूर्ण विघटन होता है तो पुनः सी ओ टू और एच टू ओ निकलती है और वो मिनरल्स में बदल जाता है। बस इसी प्रोसेस को आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देना था, तो आपका ये ठीक ठाक क्वेश्चन है बन जाता, अदरवाइज ये out of the box question था। ऐसा क्वेश्चन टेक्निकल जनरली यूपीएससी लेता नहीं है, लेकिन इस बार लिया तो इसको इस तरह से आप क्या कर सकते थे, जोड़ के लिख सकते थे। तो ये आपका था सेक्शन इसका एनवायरमेंट का और साइंस टेक्नोलॉजी का। देखो लगभग क्वेश्चन आपके किए हुए में से आए हैं, लगभग क्वेश्चन हमने क्लास में डिस्कस किए हैं। तो आपको थोड़ा सा क्या करना है, उनको आपस में लिंक करना है, थोड़ा सा रीजनिंग लगानी है और उसके बाद उस क्वेश्चन को लिख देना। तो सबसे पहली बात तो आपके पास कंटेंट होना चाहिए और कंटेंट के बाद आपको आपस में उनको लिंक करना आना चाहिए कि किस क्वेश्चन की क्या डिमांड है, तब आप क्या कर सकते हो उसमें उस क्वेश्चन को, उस कंटेंट को डाल सकते हो। तो यही था, काफी टफ नहीं था, ठीक ठाक क्वेश्चन था। कुछ क्वेश्चन देखो यूपीएससी टफ देता ही है, ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल आपको बिल्कुल इजी दे देगा।
ने कुल मिला के बैलेंस पेपर दिया था। इस पेपर में ज्योग्राफी के सेक्शन में से आपको डिजास्टर मैनेजमेंट दे दिया, Environment दे दिया, इसके बाद आपको इंटरनल सिक्योरिटी था, इकोनॉमी था, सबका देखो रेशियो बराबर था लगभग, किसी को भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी, किसी को कम नहीं दी। तो बैलेंस पेपर है, बहुत अच्छा पेपर था और आप कर सकते थे इस पेपर को, बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना था। तो आज यहीं पर रुकते हैं, अब अगला नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ज्योग्राफी के फर्स्ट पेपर का। तो तब तक के लिए।